देखो, we gonna start linked list today और Linked List को मैं किस तरीके से कवर करवाऊंगा तो सब सुकून से उसको देख लें एक दफ़ा। और पहले मुझे कुछ चीज़ों के बारे में बात करनी है, लाइक Linked List से ही रिलेटेड है। तो अब जो है हम लोगों ने रिकॉर्ड Data Type कर लिया। रिकॉर्ड Data Type के बाद हम जो है Linked List करने जा रहे हैं। तो Linked List के अंदर जो है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। देखो हर चीज़ बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, लाइक थोड़ा सा नहीं, सॉरी, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। तो उसको समझने में थोड़ा सा टाइम लगेगा और उतनी ही प्रैक्टिस लगेगी आप लोगों की तरफ से। तो मैं ज़रा इसको ब्रेक डाउन कर रहा हूँ कि किस तरीके से हम लोग Linked List पढ़ेंगे। आज हम पूरे Linked List का ओवरव्यू लेंगे, पूरा मतलब कंप्लीट। लाइक इसमें एज सच कोई कोडिंग इन्वॉल्व नहीं होगी। मैं थोड़ा बहुत बेसिक तुम लोगों को कोडिंग करवाता रहूँगा, दिखाता रहूँगा कि कोडिंग से लिंक करता रहूँगा चीज़ों को, लेकिन पूरा प्रॉपर कोड नहीं लिखेंगे इसमें हम आज की क्लास में। तो आज की क्लास में कंप्लीट Linked List है। थोड़ा बहुत मैं चीज़ें यहाँ पे तुम लोगों को बताऊँ, कंप्लीट Linked List डिस्कशन, कि Linked List होती क्या है, यूजेज क्या है, किस तरीके से सारे हम सब चीज़ें बात करेंगे। देखो Linked List में तुम लोगों के पास तीन चीज़ें हैं। मैं तुम लोगों को जल्दी से सिलेबस भी दिखा दूँ, जल्दी से एक मिनट सिलेबस दिखा देता हूँ, 9618, ताकि तुम लोगों को समझ आए कि Linked List में आप लोगों को क्या क्या करना आना चाहिए। Um, 2024, 2025 वाला सिलेबस। अच्छा, अब इसके मुताबिक जहाँ पे चलते हैं हम लोग अपना subject content, A level content, let's open chapter 1920। अच्छा, सब यहाँ पे गौर से देखें, हमारे पास Linked List के अंदर यहाँ पे श्योरनेस, ये पूरा एडीटी वाला आपका कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब इसके अंदर हमारे पास जो चीज़ मौजूद है that is write algorithms to find an item in each of the following. Linked List और बाइनरी ट्री के अंदर एक आइटम को ढूंढते किस तरीके से, कि एक, एक, एक तरीके से सर्चिंग का कॉन्सेप्ट है, searching in a Linked List, इसको कहते हैं searching in a Linked List। तो इसका एक कोड आना चाहिए आपको, पूरा एल्गोरिथम लिखना, लिखना आना चाहिए, सही है। उसके बाद क्या कह रहे हैं भाई, राइट एल्गोरिथम, एल्गोरिथम लिखना आना चाहिए to insert an item into each of the following. Item को इंसर्ट किस तरीके से करते हैं, मतलब Linked List के अंदर किस तरीके से हम इंसर्ट करेंगे। अभी फिलहाल स्टैक क्यू बाइनरी को छोड़ दो, मैं सिर्फ Linked List के बारे में बात कर रहा हूँ। तो searching in a Linked List, उसके बाद एडिंग इन अ Linked List। अब एडिंग जो होती है वो दो किस्म की होती है हमारे पास Linked List के अंदर। एक होती है जिसमें ऑर्डर मैटर करता है, एक होती है जिसमें ऑर्डर मैटर नहीं करता है। तो अभी दोनों चीज़ों के बारे में बात करेंगे डिटेल में। फिर उसके बाद तीसरी चीज़ है भाई, write algorithm to delete an item from a Linked List। तो ऐड करना है, डिलीट करना है, सर्च करना है। तो ये तीन कोड्स हैं जो कि आपको आने चाहिए, किस चीज़ से रिलेटेड, Linked List से रिलेटेड, सही है। तो आज की class will be usually focus towards तीनों चीज़ों के बारे में बात होगी, सही है, लेकिन कोडिंग इन्वॉल्व नहीं होगी, कॉन्सेप्चुअल Linked List है ये। और आज की क्लास जितनी इंपॉर्टेंट है तुम लोगों की एक तरीके से, लाइक तुम लोग तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि कितनी इंपॉर्टेंट क्लास है आज। तो क्योंकि आज जो चीज़ हम पढ़ेंगे, जो कॉन्सेप्ट्स हम पढ़ेंगे, जो चीज़ें हम सीखेंगे, देखो मेरे लिए बहुत आसान है, इंतहा से ज़्यादा आसान है कि मैं तुम लोगों को बोलूँ ये पीडीएफ लो तुम लोग और पीडीएफ में जाके ये कोड रट्टा मारो इसको जल्दी से, ये वाला ये कोड तुम लोग को दे दूँ, ऐड नोड का कोड, और जाके इसको रट्टा मार लो। रट्टा मार के exact same to same code लिख कर आना है, लेजिट, और कुछ भी नहीं करना, सेम टू सेम कोड लिख कर आना है। और जा एक तरीके से मत तुम लोगों को पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, समझ आए नहीं है कोई मसला नहीं, इतना कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, तुम लोग रट्टा मार भी लोगे। और उसके बाद ये तुम लोग को दे दूँ ऐड नोड का, ऐड किस किस तरीके से आपने ऐड करना है। ऐड करने के बाद मैं तुम लोगों को डिलीट नोड का कोड दे दूँ कि भाई डिलीट किस तरीके से करते हैं। डिलीट कोड का बस सिर्फ ये कोड याद करना है, दस दफ़ा तुम लोग प्रैक्टिस कर लोगे, तुम लोगों को लिखने में कोई मसला नहीं होगा इसको, सही है। उसके बाद तीसरी चीज़ दे देता हूँ तुम लोगों को searching in a linked list. Searching in a linked list के अंदर क्या चीज़ है भाई, ये कोड है, इतना सा छोटा सा कोड है, कुछ भी नहीं है, लेकिन मुझे बस ये चाह रहा हूँ कि तुम लोग जो चीज़ पढ़ रहे हो ना वो तुम्हें समझ आए ये क्या चीज़ है। अभी जैसे तुम इस चीज़ को देखो, ये क्या लिखा, while current pointer is not equal to negative one, इसका क्या मतलब है ये तुम्हें पता होना चाहिए, ये हम क्यों कर रहे हैं ये तुम्हें पता होना चाहिए, सिर्फ रट्टा नहीं मारना इधर। क्यों? क्योंकि देखो तुम लोग पढ़ रहे हो, ठीक है, एक चीज़ को जब पढ़ रहे हो तो कॉन्सेप्चुअली पढ़ो, नॉलेज में इजाफा करो। ऐसे क्यों पढ़ रहे हो कि भाई तुम अपना सिर्फ एग्जाम में क्लियर कर लो, क्योंकि अभी देखो तुम लोग के आगे जाके यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ये सब चीज़ें आनी है, ईडीटीज़ का कॉन्सेप्ट, सर्कुलर क्यूज का कॉन्सेप्ट, सब चीज़ें मिलेंगी, एक एक चीज़। तभी जितना अच्छा है कॉन्सेप्ट अपने स्ट्रॉन्ग कर सकते हो कर लो, चीज़ों को समझ लो और हर चीज़ को ब्रेक डाउन करना सीखो कि इसका मतलब क्या है। If linked list current pointer dot data is not equal to search value, इसका मतलब क्या है, आपको ये समझ आनी चाहिए, आपको पूरा कोड समझ आना चाहिए, सही है। अच्छा, तो ये सब चीज़ें हम लोगों ने देखनी है डिटेल में कि ये किस तरीके से काम करेंगे। डिलीट नोड के बारे में बात करते हैं उसके बाद। देखो आज हम बेसिक क्लास है और बेसिक के बाद ना एक तरीके से यही सेम चीज़ फिर से रिपीट होगी, तो परेशान नहीं होना इन सब चीज़ों से। तो हर एक एक चीज़ बार बार एक तरीके से रिपीट होती रहेगी। तो अभी मैं अगर क्लासेस डिवाइड करूँ कि कितनी क्लासेस लग जाएंगी इसमें, तो कंप्लीट Linked List एक क्लास हो सकती है इसमें हमारी। उसके बाद we can take second class which is addition का कॉन्सेप्ट। जब एडिशन तक आ जाता है ना फिर कोई मसला नहीं होता आप लोगों को। तो maximum three to four classes आपको Linked List की चाहिए, फिर उसके बाद बाइनरी ट्री का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से मुझे नेक्स्ट वीक जो है फिर Linked List को हम लोगों को देना पड़ेगा, सही है। चलो, let me know if there is any queries जो अभी तक तुम लोगों की हैं इससे रिलेटेड। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है अभी तक किसी को? बात करेंगे Linked List के बारे में, बात करेंगे सब सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। नहीं नहीं भाई, तो चुपचाप पढ़ो, बस बाइनरी रह जाएगा फिर उसके बाद, बिल्कुल फिर बाइनरी रह जाएगा और रिकर्जन का छोटा सा कॉन्सेप्ट है। नहीं बेटा इसके बाद रिकर्जन है, ठीक है यूशा, बस प्रैक्टिस करनी है फिर उसकी आपको। नहीं बेटा, ये ये सब चीज़ नहीं हो रही, मॉक हो कुछ भी हो, अगर तुम लोगों ने क्लासेस स्किप की फंस जाओगे। नहीं नहीं नहीं, कुछ और मॉडिफाई वगैरह कुछ भी नहीं करना, सेम टू सेम कोड होता है, सेम टू सेम कोड। हाँ ताहा बिल्कुल मैसेज आ रहे हैं बेटा मुझे। सर आपके प्लान में बेटा मौसम समझ आ जाएगा अभी, इससे इससे रिलेटेड रहो भाई, ठीक है। चलो अब सुनो, क्लासेस को स्टार्ट करने से पहले मुझे थोड़ी बहुत चीज़ें क्लियर करनी है। देखो तुम लोगों के सवाल हैं और सवाल होंगे जब मैं पढ़ा रहा हूँ ना, तो मुझे पता है कि सवाल आएंगे। एक चीज़ अपने दिमाग में बैठा लो कि भाई प्लीज़ सिर्फ जवाब देना भी तुम लोगों ने, सवाल मैं करूंगा आप लोगों से, जो सवाल करूँ बस उसका जवाब देते रहो, फिर तुम लोगों को मैं टाइम दूंगा कि क्वेरीज अपनी क्लियर कर लेना, सही है। एक एक करके करेंगे सारी चीज़ें। चलो let's start with the concept of linked list. Basic, बिल्कुल बेसिक बात करते हैं, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं कि Linked List क्या होती है भाई। हम लोगों ने कल जो है एक चीज़ सीखी थी, that is node का कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखा था कल की क्लास में। और नोड क्या होता है, पहले नोड को समझते हैं। नोड अगर ब्रेक डाउन कर लिया हम लोगों ने, फिर आप लोगों को Linked List समझ आ जाएगा, फिर उसका यूज समझ आ जाएगा, हर चीज़ समझ आ जाएगी तुम लोगों को, सही है। तो जब भी हम बात करते हैं एक नोड की, तो एक नोड क्या है, एक नोड के अंदर दो चीज़ें होती हैं। एक होता है डेटा, डेटा इटसेल्फ, कि उसमें क्या डेटा अवेलेबल है आपका, क्या चीज़ उसमें स्टोर हुई हुई है उस पर्टिकुलर एलिमेंट के अंदर, और उसके साथ ही एक और चीज़ होती है that is the pointer. अब पॉइंटर क्या चीज़ है भाई? पॉइंटर is basically समझ लो कि वो नेक्स्ट नोड किस लोकेशन पे मौजूद है, that's the thing. अच्छा, मैं थोड़ा बहुत ना इसको तुम लोगों को ये नोड का कॉन्सेप्ट अगर क्लियर कर दूं तो अच्छा हो जाएगा आज की क्लास में, क्योंकि हम लोगों के पास टाइम है, सुकून से हम कर सकते हैं। चलो let me open my PyCharm. तुम लोगों को arrays, records, nodes, basic basic सारी चीज़ें Linked List में तुम लोगों के कोड्स में इस्तेमाल होनी है। फिर उसके बाद इंक्रीमेंट, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने सीखनी है। चलो let's have a look at it. अच्छा जी, ज़रा इसको यहाँ से हटाते हैं। अब नोड क्या था भाई? नोड एक बेसिकली क्लास है, एक रिकॉर्ड है, ताकि थोड़ा बहुत तुम लोग ना इससे भी लिंक रहो। एक क्लास है आप लोगों की नोड के नाम से, जिसमें आपके पास दो चीज़ें मौजूद हैं। अभी मैं डिक्लेरेशन वगैरह नहीं कर रहा हूँ, डिक्लेरेशन को छोड़ के हम बस नॉर्मली काम कर रहे हैं। डेफ अंडरस्कोर अंडरस्कोर इनिट, इसके अंदर हमारे पास दो चीज़ें होंगी। दो चीज़ें कौन कौन सी होंगी भाई? बा- इसको डिक्लेयर भी करना है आप लोगों ने, जितने एट्रीब्यूट्स इस्तेमाल करोगे वो पब्लिकली डिक्लेयर होंगे। अभी फिलहाल बस मैं ऐसे ही कर रहा हूँ। पहला होगा भाई मेरे पास डाटा और दूसरा होगा मेरे पास पॉइंटर।
पॉइंटर क्या है, वो नेक्स्ट नोड की तरफ पॉइंट करेगा। अभी बात करते हैं, हर एक ही चीज के बारे में बात करेंगे डिटेल में। अच्छा, अब इसके अंदर जल्दी से बना लेते हैं अपने हम attributes, self dot data, public attributes बनते हैं, रिकॉर्ड Data Type इस्तेमाल कर रहे हैं। एंड then एक नोड बना के दिखा रहा हूँ बस तुम लोगों को, सेल्फ डॉट डेटा, और उसके बाद जो है इधर मैं डेटा पी की वैल्यू स्टोर कर देता हूँ, सेल्फ डॉट पॉइंटर, इधर पॉइंटर पी की वैल्यू स्टोर कर देते हैं। ठीक है, ये एक आपकी क्लास बन गई है जिससे आप लोग अपने नोट्स को बनाते हो। अब मैं एक एरे बनाना चाह रहा हूँ जिसमें पांच एलिमेंट्स होंगे। पांच एलिमेंट्स होंगे किस चीज़ के, नोड Data Type के। सही है, अब सब यहाँ पे फोकस करें। एक एरे बना रहा हूँ मैं, उसका हम नाम रख देते हैं Linked List। एक एरे है, उसका नाम मैंने रख दिया Linked List। उसके अंदर कुछ नोड्स मौजूद हैं। कुछ कौन कौन से नोड्स मौजूद हैं अब देखना। नोड पहला एक नोड है, उसके अंदर डेटा है, इमेजिन कर लेते हैं ए, ए is the data, और उसकी पॉइंटर वैल्यू है, ए जो है वो पॉइंट कर रहा है समझ लो बी की तरफ। ठीक है, ए पॉइंट कर रहा है बी की तरफ। अब बी की डेटा वैल्यू रख देते हैं, पॉइंटर की वैल्यू थ्री। अभी मैं तुम लोग को दिखाऊंगा ये चीज़, पहले पूरा बना देता हूँ फिर दिखाता हूँ। Node zero, node zero, zero one two and now three. कितने एलिमेंट्स हो गए, वन टू थ्री फोर। एक और बना लेते हैं। अब सी बना रहा हूं मैं, नोड सी, सी की वैल्यू zero one two three four. समझाता हूँ अभी, परेशान मत हो प्लीज। चलो अब सुकून से देखो ये क्या है भाई। बेसिकली मैंने एक एरे बनाया है यहाँ पे, कुछ भी नहीं है, हम एरे से ही काम करेंगे, एरे के जरिए से ही आपकी Linked List बनती है, लेकिन उसके अंदर एक रिकॉर्ड, रिकॉर्ड का एरे होता है। किस तरीके से दिख-, दिखता है एरे, पहले जरा उसको विजुअलाइज कर लो तुम लोग मेरे पास कि एरे किस तरीके से दिखेगा। एरे कुछ इस तरीके से आप लोगों का दिखता है। जरा मैं यहाँ पे एक रफ सा एरे बना रहा हूँ तुम लोगों के लिए। पांच एलिमेंट्स का एरे हमारे पास अभी फिलहाल। तो कुछ इस तरीके का एरे आप लोगों को दिख रहा है जिसमें हमारे पास एक एरे, उसके अंदर दो वैल्यूज हैं, इस तरीके से डिवाइड हुआ हुआ है, और उसके अंदर आपके पास एलिमेंट्स मौजूद हैं इस तरीके से। Let me show you.
वन मोर। अच्छा, एक पे हमारे पास डेटा है और एक पे हमारे पास पॉइंटर है। तो अगर मैं इस चीज़ को बनाऊं जो मैंने अभी तुम लोगों का एरे बनाया है उसके मुताबिक ज़रा इसको बनाते हैं हम लोग। मेरे पास सबसे पहले उसमें क्या वैल्यूज हैं, ये ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, राइट। ये पांच एलिमेंट्स इस तरीके से बनते हैं। अब मैं जल्दी से देखता हूँ मेरे पास सबसे पहला एलिमेंट क्या है, उसकी डेटा वैल्यू बताओ सब चैट पे। What's the data value of the first node that we have? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, डेटा वैल्यू क्या है सबसे पहली? ए, परफेक्ट। अपने एरे पे जाते हैं, सही है, अपने एरे पे जाते हैं, यहाँ पे हम ए स्टोर कर देते हैं। ए की पॉइंटर वैल्यू बताओ जल्दी से, ए की पॉइंटर वैल्यू बताओ। What's the pointer value of A? It's three. इसका मतलब क्या है, इस चीज को समझना। मैं यहाँ पे ए डाल रहा हूँ, इसकी पॉइंटर वैल्यू is three, तो थ्री यहाँ पे रख देता हूँ मैं। इस तरीके से एक तरीके से एक, एक पर्टिकुलर नोड बन चुका है मेरा। तो हाँ बेटा अभी यहाँ पे फोकस कर लो ना, मुझे पढ़ाने दो। अच्छा, थर्ड इंडेक्स वाले एलिमेंट की तरफ पॉइंट, बिल्कुल ऐसे ही है। इसका ये मतलब है कि ए जो है वो थर्ड वाले एलिमेंट की तरफ पॉइंट कर रहा है, इसका ये बेसिकली ये मतलब है। अभी मैं दिखाता हूँ, सारी चीजें सीखते हैं। अच्छा अब बताओ उसके बाद वाला एलिमेंट, उसके बाद वाला एलिमेंट खाली है, एम्प्टी है बिल्कुल, राइट, और वो किसी की तरफ पॉइंट भी नहीं कर रहा है, वो हमारे लिस्ट का हिस्सा नहीं है, वो बस एम्प्टी नोड एक तरीके से मौजूद है, वो खाली एक नोड मौजूद है, अभी हमारी लिस्ट का हिस्सा नहीं है। अच्छा आगे बढ़ते हैं चीज़ों को लेके। फिर उसके बाद हमारे पास थर्ड एलिमेंट पे कौन सी चीज़ है, थर्ड एलिमेंट पे कौन सी चीज़ है जल्दी बताओ। सेम, बिल्कुल एम्प्टी है, तो वो, वो पर्टिकुलर नोड हमारा अभी फिलहाल यूज में नहीं है, वो पर्टिकुलर लोकेशन हमारी यूज में नहीं है। तो यहाँ पे भी एम्प्टी, यहाँ पे भी एम्प्टी। अब आ जाओ हमारा इंडेक्स पोजीशन थर्ड, जल्दी से इंडेक्स पोजीशन थर्ड पर आ जाओ, जल्दी से बताओ, इंडेक्स पोजीशन थर्ड पर आ जाओ। तो that's B four, B four right. जल्दी से इसको बी फोर पे स्टोर करते हैं, बी और ई फोर। अच्छा इसको ना नेगेटिव वन पे करवा देते हैं क्योंकि नल जो होता है वो नेगेटिव वन पे पॉइंट कर रहा होता है। मैं अपनी उसकी चेंज कर देता हूँ। अब्दुल्ला बेटा क्या हो गया बेटा, क्या परेशानी है, अभी क्लास शुरू हुई है, बोलो क्या इशू आ रहा है? अब्दुल्ला अमीर, अब्दुल्ला अमीर ही होगा ना, एक ही हमारे पास है महान शख्स। नेगेटिव वन जो होता है ना, that's basically null value. अभी आहिस्ता आहिस्ता सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, परेशान मत हो बेटा। एरे के अंदर तो लिखना है, हमारी लिस्ट के अंदर लिस्ट का हिस्सा नहीं है वो, सही है, हमारी लिस्ट का हिस्सा नहीं है। क्लियर हो गया अब्दुल्ला अमीर तुम्हें? चलो अभी रुक जाओ ना, अभी मैंने कहा तो अभी सवाल मत करो, सवाल मत करो, अभी सिर्फ फोकस करो। मैं एक तो तुम लोग ना। अच्छा अब मेरे पास क्या है भाई, फोर्थ एलिमेंट पर आते हैं। फोर्थ एलिमेंट पे क्या चीज़ मौलू-, मौजूद है। अच्छा मैं जल्दी से इसको ना यहाँ पे बना देता हूँ, मैं इस रैंडमली कहीं पे भी स्टोर कर रहा हूँ। This is B, वैसे इसकी इंडेक्स पोजीशन थ्री है और ये इसके पॉइंटर में वैल्यू जो मौजूद थी वो फोर थी। फोर का मतलब है ये फोर्थ इंडेक्स पोजीशन की तरफ पॉइंट कर रहा है, जहाँ पे क्या चीज़ मौजूद है जरा अपने पाईचार्म पे जाके देखते हैं। वहां पे एक चीज़ मौजूद है which is सी, और सी जो है वो नेगेटिव वन की तरफ पॉइंट कर रहा है। तो जल्दी से इसको बनाते हैं। तो यहाँ पे आ गया मेरा सी और ये नेगेटिव वन की तरफ पॉइंट कर रहा है। तो एक लिंक, एक Linked List बन चुकी है मेरी। किस तरीके की Linked List बनी है, ए जो है वो थ्री की तरफ पॉइंट कर रहा है इस तरीके से, बी जो है वो फोर की तरफ पॉइंट कर रहा है और सी जो है वो नल की तरफ पॉइंट कर रहा है, मतलब खत्म हो चुका है एक तरीके से। तो हम लोगों की Linked List कुछ इस तरीके की दिख रही होती है। बस मैं ये चीज़ जो मैंने बनाई है ना, मैं ये सिर्फ थोड़ा बहुत तुम लोगों को विजुअलाइज करके करने के लिए बना रहा हूँ। बाकी फिर हम इसको कॉन्सेप्ट को सारी चीज़ें हटा के फिर एक एक करके सारे कॉन्सेप्ट को डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी कुछ चीज़ों को यहाँ से समझो। और क्या चीज़ समझनी है कि पहली चीज़ यहाँ से समझनी है तुम लोगों ने कि Linked List बनेगा एरेस के जरिए से, ठीक है। उसके अंदर आप लोगों के नोड स्टोर हुए होंगे। अब किस तरीके से एरेस के एलिमेंट्स को एक्सेस करते हैं, अब यहाँ पे देखो भाई, देखो फॉर एग्जाम्पल मैं ए का मुझे पॉइंटर एक्सेस करना है कि भाई ए का पॉइंटर किस तरीके से एक्सेस कर सकता हूँ। अब मैं ए का पॉइंटर को इस तरीके से एक्सेस करूंगा, मैं बोलूंगा point is equals to linked list. Linked list के अंदर मुझे क्या डालना है भाई, इंडेक्स पोजीशन बतानी है। मुझे जीरो की पोजीशन की बात कर रहा हूँ, जो सबसे स्टार्टिंग वैल्यू थी वहां से स्टार्ट करो। इसकी मुझे पॉइंटर चाहिए, मैंने कहा डॉट पॉइंटर। इस कोड को समझो पहले तुम लोग, सिर्फ बेसिक बेसिक कोड्स को समझो अभी फिलहाल, आहिस्ता आहिस्ता सारी डिटेल्स तुम लोगों को सारी क्लियर होगी। अभी फिलहाल point equals to linked list zero dot pointer. मुझे बताओ जल्दी से पॉइंट की वैल्यू क्या होगी, मैं जरा प्रिंट करके देखता हूँ। प्रिंट पॉइंट। चलो अब मुझे सब चैट पे जवाब दें, पॉइंट की वैल्यू क्या होगी। Let me open your chat जल्दी। What will be the value of point, सबका जवाब चाहिए मुझे बेटा, सिर्फ पॉइंट। अलीजैन अभी छोड़ दो उसको, अलीजैन सब सारे कॉन्सेप्ट समझाऊंगा मैं। एक चीज को दिमाग में रखा हुआ है मैंने भी, जो कि असल कोड्स हैं, उसको मैं ब्रेक डाउन करने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी फिलहाल आहिस्ता आहिस्ता फोकस करो बेटा। पॉइंट की वैल्यू, अच्छा अभी एक मिनट रुक जाए सब। अच्छा यूसुफ बेटा ठीक है, अभी रुक जाओ। अच्छा एक मिनट रुक जाओ सब चैट पे। अब्दुल अजीज आओ बेटा चैट पर आओ। अब्दुल अजीज एक मिनट सब रुक जाए चैट पे। अब्दुल अजीज चैट पर आओ, क्या सवाल है बेटा तुम्हारा, क्या चीज समझ नहीं आई तुम्हें, बोलो बोलो, क्या क्या क्वेरी क्या है तुम्हारी, क्लियर करो उसको अभी फौरन। भाई देखो इस कोड को समझाऊं मैंने क्या किया है। तुम कल की क्लास में थे बाय the way, तुम ये बताओ कल की क्लास में थे?
अच्छा चलो अब सुनो, ये एक क्लास बनाई है मैंने नोड के नाम से। अब उसके अंदर क्या है भाई, ये नोड्स बनाए हुए मैंने, अलग अलग नोड्स बने हुए हैं। अब हर एक नोड की ना एक डेटा है, उसका नोड का एक पॉइंटर वैल्यू भी है। नोड का एक डेटा है और उसकी एक पॉइंटर वैल्यू, नोड का एक डेटा है और उसकी एक पॉइंटर वैल्यू, फिर नोड का एक डेटा है, फिर उसकी एक पॉइंटर वैल्यू, ठीक है। अब आहिस्ता आहिस्ता सारे मैं कॉन्सेप्ट्स को लिंक करूँ। अभी जो मुझे चीज़ समझानी है ना वो ये है कि आप एरे को इस्तेमाल किस तरीके से करते हो। तो ये इस चीज़ को समझो। मैंने कहा point is equal to link list zero dot pointer. Zero dot pointer का मतलब क्या है कि जो पर्टिकुलर नोड आपका इंडेक्स पोजीशन जीरो पे मौजूद है ना, उसका पॉइंटर मुझे चाहिए, विच इज बेसिकली थ्री। तो मेरे पास आंसर थ्री आना चाहिए। Let me run the code. ये देखो मेरा आंसर क्या आ रहा है, मेरा आंसर थ्री आ रहा है, ठीक है जी। तो इस तरीके से हम लोगों का कोड काम कर रहा है। अच्छा अब मैं थोड़ी बहुत चीज़ों को चेंज करता हूँ। अब मैंने चेंज किया, मैंने कहा जीरो वन टू थ्री। अब बताओ, सबका जवाब चाहिए अब्दुल अजीज, तुम्हारा जवाब भी चाहिए मुझे। बताओ अब इसका आंसर बताओ क्या आएगा। सारा बेटा सुकून से जवाब दो, सब सुकून से जवाब दें। Linked List थ्री पे जाओ, जीरो वन टू थ्री, ये थ्री है आपका, zero one two three, three पे जाओ और उसकी पॉइंटर की वैल्यू क्या है, थ्री की पॉइंटर की वैल्यू क्या है, that's basically four. B four क्यों बोल रहे हो तुम लोग, मैंने सिर्फ पॉइंटर की वैल्यू बोली है, मैंने कहा पॉइंटर की value, so the answer will be four. ये देखो परफेक्टली काम कर रहा है। चलो अब दूसरी चीजों को देखते हैं, अब डेटा के बारे में समझते हैं। बीस किसकी वैल्यू, देखो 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 अभी देखो रुकैया। अब मैंने कहा मुझे Linked List थ्री का डेटा चाहिए, तो मैंने कहा डेटा। अब बताओ आंसर क्या आएगा। Let me change this to data, इसको ना टेम्प के अंदर डाल देते हैं। चलो अब बताओ आंसर क्या आएगा। रुकैया तुम्हारा जवाब चाहिए मुझे। अब बताओ आंसर क्या आएगा। अब बी आएगा। क्यों आएगा बी? क्योंकि मैंने कहा Linked List का डेटा मुझे एक्सेस करना है। तो अब देखो कोड को रन करते हैं, मेरे पास बी आ रहा है, सही है सर। पॉइंटर वाला वन मोर टाइम, अच्छा मैं समझा देता हूँ सर। लाइन सिक्स एक बार रिपीट कर दें। अच्छा लाइन सिक्स जो है बेटा, ये एक एरे बना हुआ है, कुछ एक ऐसा एरे जिसके अंदर नोड्स मौजूद हैं। जैसे हम लोगों ने ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में एरे बनाया था ना, जिसमें हम लोगों ने क्या किया था, ऑब्जेक्ट्स का एरे। तो ये बेसिकली आपका नोड्स का एरे है, उसमें हर एक एक नोड में, हर एक एक इंडेक्स पोजीशन पे एक नोड मौजूद है, एक ऑब्जेक्ट मौजूद है एक तरीके का, सही है। ये एक ऑब्जेक्ट मौजूद है नोड के नाम से, जिसके अंदर दो चीजें हैं, दो एट्रीब्यूट्स हैं। कौन कौन सा, पहला डेटा है और उसके बाद उसकी लोकेशन, वो किसकी तरफ पॉइंट कर रहा है। That's the concept of a node. अच्छा अब जब मैं कहता हूँ Linked List थ्री डॉट डेटा तो मेरे पास डेटा आता है। अब जब मैं कहता हूँ Linked List थ्री डॉट पॉइंटर तो मेरे पास पॉइंटर आता है। अब जल-, जल्दी से पॉइंटर वाली चीज देख लेते हैं फिर से। अब मैंने कहा Linked List फोर डॉट पॉइंटर, मैं कह रहा हूँ Linked List फोर डॉट पॉइंटर, मतलब फोर का पॉइंटर क्या है, मैं ये चीज चेक करना चाह रहा हूँ। अच्छा मुझे, अ, यूशा अब तुम्हारा जवाब चाहिए, मुझे Linked List फोर का पॉइंटर चाहिए, जल्दी से जवाब दो। अब आंसर क्या आएगा मेरे पास, जब मैं टेम्प को रन करूंगा तो मेरे पास आंसर क्या आएगा।
वैल्यू में बताओ, वैल्यू तो नेगेटिव वन आंसर आ रहा है। देखो कोड मेरे को बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है, तो नेगेटिव वन आ रहा है। तो अब अगर मुझे इसका डेटा एक्सेस करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं कहूँगा डॉट डेटा, सही है, जो मेरा एट्रीब्यूट था उसके मुताबिक, तो मैं डॉट डेटा कॉल करूंगा तो मेरे पास आंसर क्या आएगा? नहीं बेटा नहीं नहीं, सारा उसमें हम एरे नहीं बना सकते, अलग से बनता है एरे। तहा भी रुक जाओ, तहा रुक जाओ। हम एक एरे के अंदर आपकी फ्री लिस्ट भी होती है, एम्प्टी लिस्ट भी होती है और नॉर्मल लिस्ट भी होती है, जो असल लिस्ट है, वो बाद में बात करेंगे उसके बारे में। तो जल्दी से अगर मैं इसको प्रिंट करता हूँ तो आंसर क्या आएगा भाई मेरे पास सी, तो ये देख लो। तो अब, अब मुझे जरा सब चैट पर जवाब दें येस और नो के अंदर, बिल्कुल ऐसे ही अब्दुल्ला। अब सुनो सब मुझे येस और नो में जवाब दें कि सबको नोड्स की वैल्यूज को एक्सेस करना आ गया, नोड्स की वैल्यूज को एरे के अंदर किस तरीके से एक्सेस करते हैं, इस linked list and array an object कह सकते हैं, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का एरे है ये कह सकते हैं। सबको नोड की वैल्यूज को एक्सेस करना आ गया सबको। बो-, अ, पूछो अजीज, अजीज बेटा पूछो जल्दी। नोड इज एन ऑब्जेक्ट, बिल्कुल ऐसे ही है, नोड इज एन ऑब्जेक्ट। अच्छा एक मिनट चैट पॉज करता हूँ। सर अगर हम खाली वाले एक्सेस करें तो वो भी एक्सेस कर सकते हो, कोई मसला नहीं है। देखो linked list, uh, one dot data, तो one dot data one dot pointer कर लेते हैं। ये देखो वन डॉट पॉइंटर, सही, वन डॉट पॉइंटर करते हैं। तो जैसे मैं कोड रन करूंगा तो आप उनको भी एक्सेस करते हो, नेगेटिव बना रही है, लेकिन अभी फिलहाल मुझे एक्सेस करना नहीं है उसको, उसका एक अलग वजह है, वो मैं बात करूंगा आप लोगों से। सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता मैं लिंक करने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी फिलहाल के लिए पहली चीज़ जो, अ, जो अभी फिलहाल का कॉन्सेप्ट है that is how to access the values of array and node, that's the thing. सही, नोड को समझ रहे हैं अभी फिलहाल। अच्छा मुझे ये बताओ अ-, अब्दुल अजीज बेटा तुम्हारा क्या सवाल था जल्दी से, अभी फिलहाल कोई और चैट पे नहीं आया मेरे साथ। अब्दुल अजीज जल्दी से सवाल करो अपना। हसी बेटा एक मिनट रुक जाओ, अभी सब कोड चेक करेंगे, अभी मैं कोडिंग तुम लोगों को नहीं दिखा रहा, अभी सिर्फ बेसिक्स को क्लियर करो। हो गया क्लियर? चलो परफेक्ट, ठीक है। चलो अब आ जाओ towards the concept of linked list. अब बात करेंगे हम लोग Linked List के बारे में प्रॉपर डिटेल के अंदर। जितनी समझनी थी रिकॉर्ड से रिलेटेड बातें वो सब हमने समझ ली हैं। अब सब ना बेसिक चीज़ें अपनी दिम-, दिमाग में रखेंगे। चलो इस एरे को ना मैं यहीं पर रखता हूँ, इस एरे को हम लोग यहीं पर रखें, ये हटा देते हैं, चलो हटाओ, बेसिक बातें करते हैं अब। लेकिन अब तुम लोगों को बस एक चीज़ दिमाग में होनी चाहिए। अच्छा कुछ चीज़ें दिमाग में बैठा लो। पहली चीज़ दिमाग में बैठा लो, Linked List जो बनती है एरे के अंदर बनती है, सही है, पूरी कंप्लीट एरे के अंदर Linked List मौजूद होगी। उसको फिर हम इंडेक्सेस को हम सेट करेंगे, जैसे अभी मैंने तुम लोगों को पाईचार्म में दिखाई। अच्छा इसका सबसे पहला एलिमेंट है ए, ए के बाद कौन सा एलिमेंट है ये बताओ सब चार्ट पे। Linked List के मुताबिक ए के बाद कौन सा एलिमेंट है मेरे पास?
ए के बाद कौन सा एलिमेंट है? एम्प्टी नहीं बोलोगे अब तुम, ये Linked List है। Linked List के पॉइंटर की वैल्यूज को देखो, पॉइंटर की वैल्यू क्या है भाई? थ्री। थ्री पे जाओ, थ्री के बाद मुझे वैल्यू बताओ which is B. फिर बी के पॉइंटर को देखो, पॉइंटर को देखो फोर, तो फोर पे ही जाओ, फिर सी। तो इसमें कितने एलिमेंट्स है मेरे Linked List में? Linked List में मेरे पास कितने एलिमेंट्स हैं? मेरे पास तीन एलिमेंट्स हैं, ए बी और सी, सही है, ये तीन एलिमेंट्स हैं। तो इस चीज़ से अभी फिलहाल क्या समझना है तुम लोगों ने कि एक एरे होता है, उसके अंदर हम लोग की Linked List बनती है, ठीक है, और उसको फिर हम लोग जो है पॉइंटर से सारी चीज़ों को सेट करते हैं। Will we have to create an object node between the array? बिल्कुल ऐसे ही मोए, वो सब सीखेंगे आहिस्ता आहिस्ता, सारे कोड सीख लेंगे, ठीक है। सर नल को एलिमेंट काउंट नहीं करेंगे? नहीं, नल को हम लोग एलिमेंट काउंट नहीं करते, ठीक है। चलो यहाँ तक अगर सबको क्लियर हो गया तो बस बेहतरीन। आ जाओ भाई, अब बात करते हैं towards the concept of linked list. Linked list क्या होती है, इस चीज़ को समझने के लिए ना पहले इसका यूज समझते हैं कि Linked List हम इस्तेमाल कहाँ करते हैं, उसका असल यूज क्या है। पढ़ तो रहे हैं हम लोग, लेकिन उसका फायदा क्या है, हम क्यों पढ़ रहे हैं, राइट। अच्छा, सबको मुझे ये बताओ प्लेलिस्ट का कॉन्सेप्ट क्लियर है? प्लेलिस्ट जो होती है आप लोगों की कि एक के बाद एक दूसरा, जैसे तुम लोग की म्यूजिक की प्लेलिस्ट होती है, राइट, म्यूजिक वगैरह की जो तुम लोग प्लेलिस्ट अगर इस्तेमाल करते हो तब उसके अंदर क्या करते हो भाई तुम लोग? हाँ हाँ, हलाल म्यूजिक भाई, ठीक है, नशीद वगैरह सुनते हो, जो भी सुनते हो तुम लोग, ठीक है। अब सुन लो भाई, नातों की प्लेलिस्ट कर लो भाई, अल्लाह अकबर, मैं सिर्फ एग्जाम्पल दे रहा हूँ अल्लाह के बंदो, मुझे ही पता है। अच्छा अब सुनो, अब जब हम बात करते हैं प्लेलिस्ट के हवाले से, अल्लाह भाई कुरान की प्लेलिस्ट लिया है, अभी फिलहाल एग्जाम्पल है भाइयों और बहनों, अभी सिर्फ समझ लो चीज़ों को। अच्छा देखो, अगर सबको प्लेलिस्ट का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो होता क्या है कि फॉर एग्जांपल सपोज करो मैंने एक इमेजिन करते हैं मेरे पास एक म्यूजिक है, म्यूजिक ए के नाम से, इसको कहते हैं ए म्यूजिक, और मैं एक ऑर्डर में मुझे अच्छा लगता है कि भाई मैंने एक अपनी प्लेलिस्ट बनाई हुई है, मैं इस ऑर्डर में जो है अपनी सारी चीज़ों को सुनता हूँ, सही है, म्यूजिक को सुनता हूँ। अब सब गौर से देखेंगे भाई, ए म्यूजिक है, उसके बाद मेरे पास है बी म्यूजिक, मैं बी म्यूजिक को प्रेफर करता हूँ कि भाई मैं बी म्यूजिक सुनूँ, फिर मैं प्रेफर करता हूँ कि मैं सी म्यूजिक सुनूँ, फिर मैं प्रेफर करता हूँ कि मैं डी म्यूजिक सुनूँ। तो मैं इस ऑर्डर में अपना पसंद करता हूँ। अच्छा अब सवाल ये आता है, क्या ये मेमोरी के अंदर अगर मैं मेमोरी दिखाऊं तुम लोगों को, कुछ अपनी मेमोरी बना के दिखाऊं, ये मेरा मेमोरी है, ये मेरी मेमोरी लोकेशन है, सही है। इस मेमोरी लोकेशन पे ना रैंडमली कहीं ना कहीं बस ऐसी मौजूद है, कहीं ना कहीं मौजूद है, बस कहीं पे भी सी म्यूजिक, फिर डी म्यूजिक, फिर बी म्यूजिक, इसलिए कहीं पे भी रैंडमली कहीं पे भी मौजूद है, मुझे तो लोकेशन नहीं पता। लेकिन अब मुझे ये बताओ कि मैं इसको एक ऑर्डर में किस तरीके से सुन पाता हूँ। That's the concept of linked list. कि अगर मुझे तो नहीं पता कि भाई मेमोरी लोकेशन इसकी कहाँ पर है, कहाँ पर असल में मौजूद है डेटा आप लोगों का, लेकिन अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसके अंदर जब भी अपने डेटा के अंदर स्टोर करता हूँ ना, जैसे ए म्यूजिक है, इसका मैं एक नोड बना लेता हूँ, इसको नोड के अंदर स्टोर करता हूँ, और इसके साथ ना पॉइंटर के अंदर मैं लोकेशन डाल देता हूँ किस चीज़ की, बी म्यूजिक की, तो वो बी म्यूजिक की तरफ आ जाता है। बी म्यूजिक के अंदर भी एक नोड है, उसके अंदर लोकेशन मौजूद है किस चीज़ की, सी म्यूजिक की।
सी म्यूजिक के अंदर क्या चीज़ है भाई? सी म्यूजिक भी एक नोड है जिसमें लोकेशन मौजूद है किस चीज़ की? डी म्यूजिक की। अब डी म्यूजिक क्या है भाई? डी म्यूजिक भी एक नोड है जिसमें क्या है भाई? नेगेटिव वन, नेगेटिव वन मतलब नल। तो ये क्या चीज़ बन गई? ये एक लिंक बन गई। अगर मैं यहाँ पे लोकेशन दे दूँ, लोकेशन है ये वन ज़ीरो ज़ीरो, ये है एटी एट, इसको दे देते हैं टू फिफ्टी सिक्स और इसको दे देते हैं थ्री फोर्टी टू। सही है, मैंने सबको नाम नंबर्स दे दिए। ए म्यूजिक को एटी एट दे दिया है, बी म्यूजिक को हंड्रेड दे दिया है, डी को टू फिफ्टी सिक्स दे दिया है और सी म्यूजिक को मैंने थ्री फोर्टी टू दे दिया है। ठीक है, इस ऑर्डर में मैंने अपने उसको रखा हुआ है। तो अगर मैं तुम लोगों को एक Linked List बना के दिखाऊं तो मेरे पास यहाँ पे है ए म्यूजिक। अब मैं एरोस के बगैर बना के दिखा रहा हूँ। ए म्यूजिक एरोस तो आप लोग समझने के लिए करते हो ना, तो असल में क्या होता है वो देखो। ए म्यूजिक के अंदर मुझे बताओ यहाँ पे क्या वैल्यू स्टोर हुई होगी, सब चार्ट पे बताएं जल्दी से। ए म्यूजिक के अंदर यहाँ पे क्या वैल्यू स्टोर हुई होगी? ये बी म्यूजिक की तरफ पॉइंट करना चाहिए, तो बी म्यूजिक की क्या इंडेक्स वैल्यू है, क्या लोकेशन क्या है बेटा? बी इंडेक्स की क्या लोकेशन है? That's hundred. सही है, तो यहाँ पे क्या चीज़ होगी? यहाँ पे हंड्रेड होगा। सही है। अच्छा, अब हंड्रेड के मतलब क्या है? यहाँ पे फॉर फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बी म्यूजिक डाल देते हैं, दिस is hundred location. ठीक है, अच्छा अब उसके बाद बी म्यूजिक के पॉइंटर में क्या चीज़ होगी? यहाँ पे हम डाल देते हैं सी म्यूजिक, और सी म्यूजिक की लोकेशन है थ्री फोर्टी टू, ए म्यूजिक की लोकेशन है एटी एट और डी म्यूजिक की लोकेशन है टू फिफ्टी सिक्स। चलो अब बताओ, सब बताओ भाई, बी म्यूजिक की लोकेशन क्या है? बी के बाद मुझे सी चाहिए, एरोस के बगैर बताओ यहाँ पे नंबर क्या आना चाहिए? यहाँ पे आएगा थ्री फोर्टी टू, परफेक्ट, ये आ गया three forty two. Three forty two का मतलब क्या है? ये लिंक इस तरीके की कुछ लिंक बनी है आपकी, सही है, ये कुछ लिंक बना है आपका, ये लिंक बन गया, सही है। सुनो सुनो बेटा, अभी फोकस करो, अभी सारी चीज़ों को क्लियर करने दो। अच्छा अब बताओ मैं सी म्यूजिक तक मैं पहुंच चुका हूँ, अब सी म्यूजिक के लोकेशन पे क्या होगा? सी म्यूजिक की लोकेशन पे क्या होगा? सी म्यूजिक की लोकेशन पे क्या होगा? 256। परफेक्ट हो गया भाई। तो यहाँ पे हम लिख देंगे 256। इसका मतलब क्या है कि नेक्स्ट जो नोड है ना, जो मुझे नेक्स्ट चीज सुननी है, that is 256 पे मौजूद है। 256 पे जाओ और वहां से उसके डाटा को उठा लो। तो उसके डाटा को मैं किस तरीके से उठा सकता हूँ? मैं बोल सकता हूँ Linked List, एरे का नाम जहाँ पे भी जगह स्टोर हुई हुई है, Linked List, और उसके बाद यहाँ पे हम लोग बोलेंगे 256 डॉट डेटा, इस तरीके से। छोड़ दो, नल नल वाले जो एलिमेंट्स होते हैं ना एलिश वो कनेक्ट नहीं होते हमारे Linked List के अंदर, वो Linked List का हिस्सा नहीं होते। जो खाली एलिमेंट्स है ना वो Linked List का हिस्सा नहीं होते। बस ये एक Linked List बनी है मेरी अभी फिलहाल। अच्छा अब ये 256 की तरफ पॉइंट कर रहा है और 256 जो है वो कहीं पे भी नहीं पॉइंट कर रहा।
सही है। चलो अब ये लिंक किस तरीके से बनी है, 88। अच्छा इसमें ना Linked List के अंदर हमारे पास एक पॉइंटर होता है that is known as start pointer. बिल्कुल अहमद, वो हम अलग से पढ़ेंगे। ये होता है भाई स्टार्ट पॉइंटर, इसको क्या कहते हैं, स्टार्ट पॉइंटर, स्टार्ट पॉइंटर। अच्छा मुझे जरा स्टार्ट पॉइंटर की वैल्यू बताओ कि मेरी Linked List स्टार्ट कहाँ से हो रही है, उसकी लोकेशन बताओ बेटा। लोकेशन 88 है, लोकेशन बताओ। तो स्टार्ट पॉइंटर की लोकेशन होगी 88। क्यों? क्योंकि वो बता रहा है कि यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, फिर ये जो है बी म्यूजिक पे जा रहा है, बी म्यूजिक जो है वो सी म्यूजिक पे आ रहा है, और सी म्यूजिक जो है वो डी म्यूजिक पे जा रहा है। तो ये एक साइकिल बन रही है आपकी, एक लिंक बन रही है, एक Linked List पूरी बन रही है, एक के बाद एक। हमें किस तरीके से, हमें अब एक्सेस किस तरीके से करना है चीज़ों को, हम बाय यूजिंग स्टार्ट पॉइंटर से एक्सेस करते हैं। अगर मुझे इसके अंदर कोई भी चीज़ ढूंढनी है, सही है, दिस इज इन सिक्वेंशियल, बेटा ये सिक्वेंशियल है, एक के बाद एक है, ऐसे ही है, एक के बाद एक है, सही है। जैसे 88 के, 88 किसकी तरफ पॉइंट कर रहा है, स्टार्ट पॉइंटर किसकी तरफ पॉइंट कर रहा है, दानिया डेटा बताओ मुझे, ये बताओ स्टार्ट पॉइंटर किसकी तरफ पॉइंट कर रहा है, ए म्यूजिक की तरफ, राइट। तो इसका मतलब है ये लिंक बन गई, मतलब सबसे पहला एलिमेंट, सबसे पहला नोड जो मैं चीज़ सुनूंगा या एक्सेस कर पाऊंगा दैट इज ए म्यूजिक। फिर ए म्यूजिक किसकी तरफ पॉइंट कर रहा है वो मुझे पता कैसे चलेगा, ए म्यूजिक का पता कैसे चलेगा कि वो किसकी तरफ पॉइंट कर रहा है, पॉइंटर देख के, परफेक्ट। तो उसका मैं पॉइंटर देखूंगा, अब पॉइंटर देख के फिर मैं क्या करूंगा भाई, अब उसके बाद मैं नेक्स्ट एलिमेंट पे जाऊंगा। तो हर चीज की जो मूवमेंट होगी ना वो पॉइंटर को देख के मूवमेंट होगी। जैसे अच्छा ये बताओ एरे के अंदर क्या होता था, हम नेक्स्ट एलिमेंट पे किस तरीके से जाते हैं ये बताओ। पहला एलिमेंट इंडेक्स 0, फिर दूसरा एलिमेंट 1, फिर 2, फिर 3, फिर 4, फिर 5। तो ये प्लस वन का इंक्रीमेंट है, राइट। तो index equals to index plus one कह सकते हैं हम लोग, क्या हम लोग ये कह सकते हैं index equals to index plus one? ये एरे के अंदर होता था, लेकिन यहाँ पे तो एक ऑर्डर में चीजें नहीं है ना, यहाँ पे एक ऑर्डर में चीजें नहीं है हमारे पास, डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे। लेकिन हम किस ऑर्डर को फॉलो करेंगे ये बताओ, किसके ऑर्डर को फॉलो करेंगे? The order of pointer, the order of pointer, जो पॉइंटर का ऑर्डर है। पॉइंटर में सबसे पहला एलिमेंट कौन सा है पॉइंटर के मुताबिक? स्टार्ट पॉइंटर क्या कह रहा है हमें, क्या बता रहा है स्टार्ट पॉइंटर, क्या बता रहा है कि हमारा सबसे starting element is a music. अच्छा अब मैं नेक्स्ट इसके उस पर किस तरीके से जा सकता हूँ, मैं पता क्या करता हूँ, इस चीज को समझो, थोड़ा बहुत कोड दिखा रहा हूँ, अच्छा, थोड़ा सा ना हजम करने की कोशिश करना, I know it's difficult, इतनी आराम से नहीं समझ आता, और मैं इसको वैसे तो नेक्स्ट क्लास में करवा रहा हूँ, लेकिन करवाना है, लेकिन मैं फिर से करवा रहा हूँ। अब सुनो सुनो सुनो, मैं इसका जरा कोड लिख कर दिखा रहा हूँ। मैंने कहा पॉइंट की वैल्यू, सही है, पॉइंट के अंदर स्टोर कर दो, पॉइंट के अंदर स्टोर कर दो स्टार्ट पॉइंटर की वैल्यू, सर तो and, sir to end linked list we do, जहाँ बस जो वो नेगेटिव वन की तरफ पॉइंट करे इसका मतलब वो end of the linked list आ चुकी है। जो भी नेगेटिव वन की तरफ है वो मतलब end of the linked list, सही है। हंड्रेड से स्टार्ट कर टू फिफ्टी सिक्स पे गए, थ्री फोर्टी टू पे आए, फिर थ्री फोर्टी टू पे गए, थ्री फोर्टी टू से टू फिफ्टी, फिर यहाँ से हमने देखा किसकी तरफ जाना है, टू फिफ्टी सिक्स की तरफ जाना है। अच्छा भाई अब कहाँ जाना है, नेगेटिव वन, मतलब नेगेटिव वन आ गया, मतलब खत्म हो गई Linked List, सही है। अच्छा अब सुनो, अब मैं एक चीज़ सिखा रहा हूँ तुम लोगों को कि इसमें इंक्रीमेंट किस तरीके से करते हैं। एक मिनट रुको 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 रुको, अभी समझो। मैंने कहा point equals to start pointer, मुझे अभी जरा पॉइंट की वैल्यू बताओ क्या है, what's the value of point. सबका जवाब चाहिए बेटा, चैट पे एक्टिव रहो वरना कोई इतना सा तुम लोग इधर उधर होए पूरा कॉन्सेप्ट चला जाएगा और फिर आगे कंफ्यूज ही होते जाओगे। पॉइंट की वैल्यू, पॉइंट की वैल्यू सब बताएं मुझे, पॉइंट की वैल्यू क्या है, what's the value of point, point की वैल्यू क्या है मेरे पास, इट्स 88, परफेक्ट, सही है। पॉइंट की वैल्यू क्या है, 88। अब मेरे कोड को देखना, मेरे कोड को देखना, मैंने कहा पॉइंट के अंदर स्टोर करो, ये चीज़ ना मैं लूप के अंदर करता हूँ ये वाला काम, पॉइंट के अंदर स्टोर करो। ये एक मिनट रुक जाओ, अभी कोड मत लिखो बेटा, अभी समझो मैं सवाल कर रहा हूँ, तुम लोग कुछ भी नहीं लिखो, जो मैं सवाल करूँ उसका जवाब दो। ता बेटा फोकस करो, मुझे पता है तुमने पहले से पढ़ा हुआ है, कब से चौड़े दिखाई जा रहा है लड़का ये, कब से चौड़े दिखाई जा रहा है। अच्छा अब देखो, पॉइंट के अंदर स्टोर करो Linked List एरे का नाम point dot pointer, point dot pointer. चलो अब मुझे बताओ, अब सुनो सुनो, नहीं नहीं तहा अनवर है, सुनो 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 सुनो, एक मिनट रुक जाओ। मैंने क्या कहा, स्टार्टिंग में पॉइंट की क्या वैल्यू है, सब चैट पे फिर से बताएं मुझे जल्दी से, साथ साथ हो मेरे साथ साथ हो। पॉइंट की क्या वैल्यू है मेरे पास, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं फिर बता रहा हूँ, ये फिर रिपीट कर रहा हूँ, सबका फोकस चाहिए मुझे यहाँ पे। ये वाला जो पॉइंट मैं अभी बता रहा हूँ तुम लोग को, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। Linked List इंसर्शन एडिशन, ये चीज़ यूज होगी। उसके बाद आप लोगों का डिलीशन, यही सेम चीज़ यूज होगी। फिर उसके बाद सर्चिंग, यही सेम चीज़ यूज होगी। अच्छा एक मिनट सब रुक जाए जरा, एक एक बच्चे को साथ करते हैं। यूसुफ बेटा अब आओ तुम चैट पे, कोई और मुझे चैट पे नहीं चाहिए। यूसुफ क्या इशू आ रहा है बताओ, जल्दी बताओ जल्दी बताओ बेटा, साथ हो साथ हो, सबके साथ चलो, क्या इशू आ रहा है बोलो ना, बोलो बेटा, क्या क्या इशू है। नहीं मोहिब रिकर्जन नहीं है, ये अलग चीज़ है यार, फिर इस तरीके से तो नहीं हो पाएगा ना यूसुफ। चलो फिर तुम्हारा अलग सिनेरियो, तुमसे अलग बात करेंगे। अच्छा छोड़ दो सर, मुझे स्टार्ट पॉइंटर नहीं समझ आया। अच्छा एक मिनट रुको, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ।
अब एक मिनट रुक जाओ, अलग से बात करते हैं। सर मेरे स्कूल में सर ने तो Linked List एक ही दिन में पढ़ा दिया था। अल्लाह अकबर, तुम लोग अल्लाह बचाए। सर ये पॉइंटर और पॉइंट में क्या फ़र्क है? बेटा एक मिनट रुक जाओ। पॉइंट एक वेरिएबल है ना, पॉइंट जो है ना हमने एक अलग से वेरिएबल बनाया है जिसमें हम लोग अलग एक एक करके पॉइंटर्स की सारी वैल्यूज को लेते जाएंगे, सही है। अच्छा एक मिनट रुको, रुकैया अरशद तुम चैट पर आओ जल्दी से। तुम्हें क्या चीज़ समझ नहीं है? स्टार्ट पॉइंटर नहीं समझ आया ना। स्टार्ट पॉइंटर एक ऐसी वैल्यू है जो बताता है कि भाई सिर्फ उसका काम बस इतना सा है, स्टार्ट पॉइंटर की वैल्यू हमेशा हमेशा पता होगी हमें, सही है। हमें ये नहीं पता होगी कि थर्ड इंडेक्स की वैल्यू क्या है, उसकी लोकेशन क्या है, लेकिन हमें स्टार्ट पॉइंटर से हमेशा एक चीज़ पता होगी कि स्टार्ट पॉइंटर की वैल्यू पहले नोड की तरफ पॉइंट करनी होगी। ये चीज़ क्लियर हो गई? हमेशा पहले नोड की तरफ पॉइंट कर रही होगी, ठीक है। तो अभी फिलहाल स्टार्ट पॉइंटर में हमारा कहाँ क्या वैल्यू होनी चाहिए? 88। क्यों? क्योंकि पहला नोड जो है उसकी लोकेशन 88 है। आप समझ आ गई रुको ये चीज़ यहाँ तक क्लियर है? स्टार्ट पॉइंटर की वैल्यू will be 88। क्यों? क्योंकि पहला पॉइंटर जो है, पहला नोड जो है ना, हाँ उसमें लोकेशन होती है, पहले नोड की लोकेशन क्या है, पहले नोड की लोकेशन is 88, तो वो चीज़ वहाँ पे मौजूद होगी स्टार्ट पॉइंटर में, सही है। हसन बेटा भी फोकस करो, अभी फोकस करो, सारी चीज़ों को देखो। अच्छा अब मैंने कहा सबसे पहली चीज़ मैंने बोली पॉइंट के अंदर स्टोर कर दो स्टार्ट पॉइंटर की वैल्यू। अभी बताओ पॉइंट की क्या वैल्यू हो गई? अभी सिर्फ फोकस करो, सिर्फ फोकस करो चीज़ों को। पॉइंट की क्या वैल्यू हो गई? फिर से रिपीट कर रहा हूँ मैं, पॉइंट की क्या वैल्यू हो गई? Point equals to start pointer, point की वैल्यू हो गई 88, परफेक्ट। अब मैंने कहा पॉइंट की वैल्यू के अंदर स्टोर करो Linked List पॉइंट विच पुरानी वैल्यू, पॉइंट की पुरानी वैल्यू which was basically 88, सही है। Linked List point dot pointer, तो 88 का पॉइंटर पे क्या चीज मौजूद है भाई बताओ? 88 के पॉइंटर पे क्या चीज मौजूद है? मैं यहाँ पे ना वैल्यूज लिख रहा हूँ, this is point. अभी फिलहाल पॉइंट के अंदर 88 था, सही है। ये मैंने एक पॉइंटर के लिए, पॉइंट के लिए जगह बना दी है। चलो अब जल्दी से बताओ पॉइंट की क्या वैल्यू हो गई भाई। जैसे ही मैंने इस लाइन को कॉल किया, हाँ इसको हम लोग लूप के अंदर करते हैं। पॉइंट को मैंने जैसे ही कॉल किया कि point equals to linked list, point की पुरानी वाली वैल्यू का पॉइंटर, तो 88 का पॉइंटर which is, रुकिए तुम्हारा जवाब चाहिए मुझे, 88 का पॉइंटर क्या है दानिया? 88 का पॉइंटर क्या है? परफेक्ट रुकैया, 88 का पॉइंटर क्या है? 88 पे जाओ, उसका पॉइंटर की वैल्यू क्या है? That's 100, perfect. तो पॉइंट की वैल्यू अपडेट हो चुकी है, पॉइंट की वैल्यू 100 हो चुकी है, यस और नो? क्या पॉइंट की वैल्यू अपडेट होकर 100 हो चुकी है? परफेक्ट। अब मुझे क्या करना है, इसको फिर से कॉल करना है, ये फॉर लूप के अंदर होता है। अब ये फिर से कॉल कर रहा हूं मैं, ठीक है। अब मैं इसको फिर से कॉल करता हूं। अब फिर से बताओ, पॉइंट के अंदर स्टोर करो Linked List की पुरानी वैल्यू which is 100, 100 dot pointer, 100 पे जाओ, 100 पर आ गए, 100 पे जाओ और उसके पॉइंटर की वैल्यू बताओ।
हंड्रेड पे जाओ, हंड्रेड की पॉइंटर की वैल्यू बताओ। पॉइंट के अंदर स्टोर करो Linked List की पॉइंट मतलब हंड्रेड पुरानी वाली वैल्यू डॉट पॉइंटर। तो हम किस पर आ चुके हैं, नेक्स्ट एलिमेंट पे, सही। ये इसको कहते हैं इंक्रीमेंटेशन इन पॉइंटर। ये इंक्रीमेंटेशन इस तरीके से करते हैं, जैसे आप लोग एरे के अंदर तो index equals to index plus one करते हो ना, this is the concept of incrementation. अब हम नेक्स्ट पॉइंटर पे किस तरीके से जाएंगे, हम जाएंगे Linked List point dot pointer, बिल्कुल ऐसे ही है नेक्स्ट लोकेशन को ढूंढने के लिए। तो चलो अब, अब मुझे बताओ पॉइंट की वैल्यू क्या हो चुकी है। अब हंड्रेड पे जाके इसकी पॉइंटर की वैल्यू बताओ, हंड्रेड पे जाके इसकी पॉइंटर की वैल्यू बताओ। बिल्कुल स्टार्टिंग वाली गिवन होती है, बाकी हमें एक एक करके निकालनी पड़ती है, सही है। तो अभी हमारे पास पॉइंटर के अंदर थ्री फोर्टी टू आ गया है, सही है, थ्री फोर्टी टू आ गया। अब इसको फिर से कॉल करते हैं, फिर से इसी चीज को कॉल करते हैं। मैंने कहा point equals to linked list point dot pointer, मतलब थ्री फोर्टी टू पे जाओ, थ्री फोर्टी टू पे जाओ और फिर pointer. Sir what's the purpose of accessing the old value of pointer eighty when actually it will get updated? अरे उसको छोड़ दो ना अभी, अरे वो छोड़ दो अभी, बस सिर्फ समझो कि अपडेट हो रहा है या नहीं हो रहा। अरे ये चीज़ तो समझ आ गई ना तुम्हें कि अपडेट हो रहा है, इससे फायदा क्या हो रहा है, इससे नुकसान क्या हो रहा है, वो तो छोड़ दो, सब चीज़ों को दिमाग से निकाल दो अभी। अभी मैं, मैं बहुत आगे का सोच के पढ़ा रहा हूँ तुम लोगों को, मैं जो हूँ कोड समझ रहा हूँ, कोड मुझे पता है क्या है, तो उसके मुताबिक मैं करा रहा हूँ, सही है। तो अभी उससे फोकस करो, इसको हम बाद में सीखेंगे इसका यूज़ क्या है, सही है, वो सब चीज़ें बाद में होंगी। अच्छा अभी यहाँ पे थ्री, थ्री फोर्टी टू आ गया, तो मतलब हम ए पर थे, हम ए के बाद जो है बी पे गए, बी के बाद हम सी पर आ चुके हैं। अब अब सी पे मेरे पास क्या वैल्यू है, इस चीज़ को फिर से रिपीट करते हैं। मैंने कहा point is equals to linked list point dot pointer, तो मतलब थ्री फोर्टी टू पर है, थ्री फोर्टी टू के पॉइंटर बताओ, थ्री फोर्टी टू का पॉइंटर बताओ, जल्दी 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 जल्दी, थ्री फोर्टी टू पे जाओ, थ्री फोर्टी टू का पॉइंटर बताओ। तो थ्री फोर्टी टू पे आ गए हम, थ्री फोर्टी टू का पॉइंटर वाज टू फिफ्टी सिक्स, तो यहाँ पे पॉइंट की वैल्यू अपडेट हो गई, टू फिफ्टी सिक्स हो गया, सही है, टू फिफ्टी सिक्स हो गया। अब इसी चीज़ को फिर से रिपीट करते हैं, सही है। मैंने कहा मतलब अभी मेरे पास स्टार्ट पॉइंटर से स्टार्ट किया, ए पे गए, बी पे गए, बी के बाद हम सी पे गए, सी के बाद अब हम हमने नेक्स्ट उस पे जाना है। तो मैंने कहा point equals to linked list point which is two fifty six dot pointer, two fifty six का पॉइंट बताओ, that's negative one, negative one, negative one. थोड़ा बहुत अगर मैं तुम लोग को अब लिंक करने की कोशिश करूं थोड़ा बहुत, क्या मैं ये कह सकता हूं when point is equals to negative one तो मुझे लूप को रोकना है? क्या मैं ये कह सकता हूँ यस और नो? थोड़ा बहुत अगर सोचो इसके बारे में कि when my, English में बोल रहा हूँ मैं, कोडिंग नहीं कर रहा, when my point is basically equals to negative one I have to stop my while loop और मुझे अब इसको कॉल नहीं करना है बार बार, राइट?
थोड़ा बहुत इमेजिन करो, थोड़ा बहुत चीज़ों के बारे में सोचो, खुद सोचो। मैं एक दो तीन दफ़ा इस, इस सेंटेंस को बार बार बोलता हूँ, मैं भी कुछ सिखा नहीं रहा, मैं कोडिंग नहीं सिखाई मैंने अभी तक, मैंने सिर्फ बेसिक सी चीज़ बोली है तुम लोगों को। और क्या चीज़ बोली है कि अगर पॉइंट की वैल्यू नेगेटिव वन हो जाएगी कर करके, बार बार कर करके, बार बार कर करके, तो क्या ये कह सकते हैं कि भाई when the the value of point is negative one you are suppose to stop the loop. अब आपको इसको बार बार कॉल करने की जरूरत नहीं, you have reached the end of the file, end of the linked list. कह सकते हैं ना? येस और नो बेटा, बस सिर्फ येस और नो। हाँ ये भी बोल सकते हैं while point is not equal to negative one, इस तरीके से लूप चलता जाए, जैसी नेगेटिव वन होगा लूप रोक देंगे। येस और नो बेटा, अभी फोकस करो, अभी मैं सवाल नहीं पढ़ पा रहा हूँ तुम लोगों के बेटा, मैं टाइम दूंगा सवाल के लिए, सबको टाइम दूंगा, अभी सिर्फ इतना जवाब दो मुझे, येस और नो। क्या ये कह सकते हैं, क्या हम ये कह सकते हैं while my point is not equal to negative one loop चलता जाए? क्या मैं ये कह सकता हूँ, right? While my point is not equal to negative one, loop को चलाते जाओ और चीज़ों को अब ढूंढते जाओ। तो अब जब हम, मेरे पास, अब थोड़ा एक और सवाल करता हूँ, क्या मेरे पास 88 की लोकेशन पॉइंट के अंदर आई थी? ये सुनो, सिर्फ ये सुनो में जवाब देते रहो। क्या कभी किसी ज़माने में मेरे पास पॉइंट के अंदर 88 की लोकेशन आई थी? 88 की क्या मेरे पास पॉइंट के अंदर 88 की लोकेशन आई थी? आई थी। जब मेरे पास इसकी लोकेशन आ गई है तो क्या मैं इसका डाटा भी एक्सेस कर सकता हूँ? जब मेरे पास इसकी लोकेशन आ गई है तो मैं बोल सकता हूँ ना, अगली लाइन में बोल सकता हूँ linked list point dot data, इस तरीके से बोल सकता हूँ ना, राइट। जब मेरे पास लोकेशन है तो ऑफकोर्स मैं उसका डाटा भी एक्सेस कर सकता हूँ। तो जब मैं इसका डाटा एक्सेस कर सकता हूँ तो क्या मैं उसको कंपेयर भी करवा सकता हूँ किसी के साथ? Is it equal to D music और not equal to D music? मैं बोल सकता हूँ ना कि if linked list point dot data is it equal to equal to D music, ये मैं पूछ सकता हूँ ना कि जब मेरे पास एक चीज़ आ जाएगी, परफेक्ट। चलो उसके बाद अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है फिर चलाऊंगा मैं, अगले उस पर आ जाते हैं। क्या हंड्रेड आया था मेरे पास? क्या मेरे पास हंड्रेड लोकेशन आई थी? इसकी लोकेशन आई थी? क्या कभी मेरे पास पॉइंट के अंदर हंड्रेड की लोकेशन आई थी? कभी किसी ज़माने में किसी लूप के अंदर हंड्रेड की लोकेशन आई थी? परफेक्ट। जब मेरे पास हंड्रेड की लोकेशन आ गई थी तो क्या मैं इसका डाटा एक्सेस कर सकता हूँ? क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि भाई if linked list point dot data is equal to is equal to D music, for example मैं डी म्यूजिक को ढूंढ रहा था, सही है, फॉर एग्जांपल मैं डी म्यूजिक को ढूंढ रहा था, तो मैं कोई भी कंडीशन लगा के कुछ भी काम करवा सकता हूँ, राइट। चलो परफेक्ट। तो मेरे पास हंड्रेड की भी लोकेशन आई थी। फिर उसके इसके बाद मेरे पास थ्री फोर्टी टू आया था यहाँ पे, तो मेरे पास थ्री फोर्टी टू, क्या मेरे पास किसी ज़माने में सी म्यूजिक की लोकेशन आई थी पॉइंट के अंदर, किसी लूप में, किसी उसमें, क्या मेरे पास सी म्यूजिक की लोकेशन आई थी?
फिर मैं इसको कंपेयर करूंगा, क्या मैं तो डी म्यूजिक ढूंढ रहा था ना, मैंने कहा क्या 342 पे जो डेटा मौजूद है, राइट, 342 पे जो डेटा मौजूद है, like linked list data, linked list point dot data is equal to D music, condition false हो गई, अभी चला और चलाओ, सही है। अब मैंने 342 के बाद मैंने नेक्स्ट इसके पास आई थी मेरे पास 256, सही है, 256। क्या मेरे पास कभी डी म्यूजिक की कोई लोकेशन आई थी पॉइंट के अंदर? क्या कभी किसी जमाने में किसी लूप के अंदर डी म्यूजिक की लोकेशन आई थी? तो क्या मैं इसका डेटा भी एक्सेस कर सकता हूँ by using the same location? Can I access the data as well? मैं ये बोल सकता हूँ ना कि linked list point dot data is equals to data is equals to D music, क्या ये कह सकते हैं आप? कंडीशन ट्रू हो गई, यस और नो? कंडीशन ट्रू हो गई। तो जब कंडीशन ट्रू हो जाए तो मैं ये बोल सकता हूँ रिटर्न 256, मतलब रिटर्न कर दो या प्रिंट कर दो 256 को। बस ये कॉन्सेप्ट है सर्चिंग का, इसी चीज को सर्चिंग कहते हैं, सही है, इसी चीज को सर्चिंग कहते हैं। ये सर्चिंग का कॉन्सेप्ट हो गया आपका, कंप्लीट सर्चिंग का कॉन्सेप्ट। कोड किस तरीके से कर देंगे वो बात की बात है। रिटर्न समझ नहीं आया, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट प्लीज, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, कोई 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 मैसेज ना करे, एक मिनट रुक जाओ please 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 please, एक मिनट, एक एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। रुकैया, आप सुनो इसको, फिर से सुनो, फिर से सुनो। जब मेरे पास पॉइंट के अंदर 256 आ गया तो मैं इसको कंपेयर कर सकता हूँ रुकैया कि if linked list point dot data, मतलब which is point के अंदर 256 है, 256 dot data is equal to D music, क्या मैं ये कंपेयर कर सकता हूँ? कर सकता हूँ। तो जब मैंने कंपेयर कर लिया तो मेरे पास डी म्यूजिक की लोकेशन मिल गई, मैंने इसको प्रिंट कर दिया, प्रिंट पॉइंट। जब मैं प्रिंट पॉइंट करूंगा तो मुझे लोकेशन मिल गई डी म्यूजिक की कि भाई वो टू टू फिफ्टी सिक्स पे मौजूद है, इसको रिटर्न कर दो या प्रिंट कर दो। आप समझ आ गई? चलो परफेक्ट हो गया यहाँ तक। अब मैं कुछ सवाल देख लेता हूँ यहाँ पे। Sir what's the point of linked list if we can search the same way in array? बेटा इस तरीके से नहीं होता ना जयाल। देखो अभी फिलहाल ना आप लोगों का जो दिमाग है ना वो इसके यूज को समझ नहीं सकता, Linked List के यूज को, क्योंकि ये क्या है अभी A music, C music, B music, D music. तो ऑफकोर्स मेरी जो एग्जाम्पल है उसके मुताबिक इसके यूज को जज मत करो, कहने का मकसद ये मेरा, राइट। मैं तुम्हें सिर्फ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, इसका यूज बहुत वास्ट है। तुम्हारा कंप्यूटर जो है सारी मेमोरी कंजम्पशन, सारे ऑपरेटिंग सिस्टम, तुम लोगों की पूरे कंप्यूटर जो बनता है ना वो Linked List से बनता है। पूरे जो मेमोरी लोकेशंस हैं, उसके बाद बाइनरी ट्रीज इस्तेमाल हो रहे होते हैं, इतनी सारी चीज़ें जो इन डेप्थ हो रही होती है तुम्हें पता भी नहीं है उसका असल यूज़ क्या है। उसमें फिर हम बात करेंगे, हाँ भाई अच्छा किसी एलिमेंट को ढूंढना होता है, अगर आपको उसके नेक्स्ट लोकेशन को ढूंढना है, उसके नेक्स्ट लोकेशन को ढूंढना है, उसके नेक्स्ट लोकेशन को ढूंढना है, तो उसके अंदर Linked List होगी। अगर मैं इसका प्रॉपर यूज़ तुम्हें बताऊं कि एक, एक कभी हैशिंग एल्गोरिथम के अंदर कभी क्लैश आ जाता है तो उसको अगर सेम लोकेशन पर स्टोर नहीं कर सकते तो उसमें हम एक पूरी चेन क्रिएट करते हैं, Linked List क्रिएट करते हैं। अब उसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट को ढूंढना है, फिर उसके नेक्स्ट एलिमेंट को ढूंढना है, फिर उसके नेक्स्ट एलिमेंट को ढूंढना है। तो इसका यूज इस इस, इस एग्जाम्पल से जज मत करो, ठीक है। तो होपफुली तुम्हें क्लियर हो गया होगा। जाए अगर नेगेटिव वन से पहले आइटम मिल जाए फिर, तो फिर हम लोगों को, जैनब तुम्हारा सवाल अच्छा है कि अगर हमें नेगेटिव वन से पहले मिल जाए तो जब मैं वाइल का लूप लगाऊंगा ना तो उसमें मैं दो कंडीशन लगा दूंगा, और दो कंडीशन क्या होंगी, या तो मुझे डेटा आइटम मिल जाए या तो मेरे पास नेगेटिव वन रीच हो जाए, राइट। ये दो मैं बना सकता हूँ ना अपनी कंडीशन वाइल के अंदर कि या तो जो मैं पॉइंटर है मेरा वो नेगेटिव वन के बराबर हो जाए या मेरी कंडीशन ट्रू या फॉल्स हो जाए। इस तरीके से हम कंडीशन बना लेंगे, सही है। अभी हमें कोड तो नहीं देखा, अभी एक रैंडम सी हम अपनी कॉन्सेप्चुअल चीज़ों को समझ रहे हैं कि कोशिश कर रहे हैं, that's it, सही है। सर बस एरे की तरह एक्सेस करना है और ये कोड लाइन लूप के अंदर लिखना होगा, ऐसे ही है फैजान, बिल्कुल इतना भी आसान नहीं है। रिटर्न तो बिल भी बच्चों वाली चीज़ थी। चलो बहुत बहुत अच्छा होगा कि तुम लोगों को ऑल दो पता है जब मैंने लास्ट टाइम पढ़ाया था ये पॉइंटर वाली चीज़ समझ नहीं आई थी बच्चों को, तो बहुत अच्छी चीज़ होगा कि तुम लोग को ये अभी से समझ आ गई है, सही है। चलो अब मैं अगर सबको सर्चिंग समझ आ गई तो मुझे एक दफ़ा ज़रा चैट पे बस कंफर्म कर दो, ये सुन लो, सबको सर्चिंग समझ आएगी, सर्चिंग किस तरीके से करता है Linked List में और वो पॉइंट किस तरीके से कर रहा होता है, ठीक है। Let me pause your chat first. एक सवाल आया मेरे पास, सर स्टार्ट पॉइंटर हमेशा गिवन होगा और हमें उसे पॉइंट के वेरिएबल में स्टोर करना होगा। बिल्कुल ऐसे ही मना, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। आप लोग कंटिन्यू कर सकते हो, कोई सवाल इससे रिलेटेड तो पूछ सकते हो प्लीज, जल्दी जल्दी से सवाल पूछ लो, फिर मैं इसके बाद इंसर्शन पे जाऊंगा। एनी क्वेश्चंस? अलीजैन तुम खामोश हो, तुम्हें समझ आ रहा है? Dot pointer and dot data syntax है, बिल्कुल बेटा, डॉट पॉइंटर और डॉट डेटा ये सिंटेक्स पढ़ा था ना हमने, अलिशबा ये चीज़ पढ़ी थी ना हमने, अभी अभी पढ़ी है, linked list dot point dot one dot pointer, तो यहाँ पे जो है वो पॉइंट आ जाएगा, सही है। पॉइंट इक्वल्स टू इस तरीके से काम करना है, पॉइंट इक्वल्स टू इस तरीके से सारी चीज़ों को एक्सेस करेंगे, point equals to linked list point dot pointer. Sir but अगर सर्कुलर लिस्ट है, बेटा सर्कुलर लिस्ट नहीं होती है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। पूछो पूछो सवाल पूछो जिसको पूछना है। ये ले भैया अली जैन को ऑलरेडी आता है, समझ गए हैं, बट एक बार कोड करवा देते हैं कॉन्फिडेंस आ जाए। अभी नहीं कोड, अभी कोड नहीं। Is the use it to structure memories, is it like close hash? हाँ बिल्कुल बेटा मोहित, उसमें इस्तेमाल होता है। अच्छा सोबिया बेटा अपना सवाल पूछो, सवाल पूछो तुम लोग, अब एक एक करके सारी पूछते जाओ जल्दी जल्दी। सर लेकिन जो और खाली नोड होंगे वो भी तो नेगेटिव वन को पॉइंट करेंगे बेटा, लेकिन लिस्ट हम लोगों ने जो उसका नेगेटिव वन की तरफ तो पॉइंट कर रहा है सारा, उससे पहले वाले उसको देखोगे ना आप, ये देखो आपने इसको देखना है कि मेरे पास जो डी म्यूजिक से पहले सी म्यूजिक है, सी म्यूजिक जो है वो फिर डी म्यूजिक पे जा रहा है, राइट। तो एक चेन बनी हुई है, वो बाकी सारों को हमने तो चेन में डाला ही नहीं है ना। सर अगर आपने ये पढ़ाने ही दोबारा सर कहने गो कश्मीर दूसरे का बेटा उमर अभी नहीं पढ़ा रहे, उमर ये क्या है यार, अभी पढ़ लो चीज़ों को, मुझे अगर दोबारा पढ़ाने का ये मतलब थोड़ी है मेरा। पढ़ो पढ़ो, हाँ सवाल पूछो, सवाल पूछो, मसला नहीं।
सर मैं डिस्कनेक्ट हो गया था बेटा। नहीं अहमद फहद, मैं ब्रीफिंग नहीं दे सकता, मैंने बहुत चीज़ों को लिंक करते हुए मैं यहाँ तक आया हूँ, वो फिर शुरू से स्टार्ट करना पड़ जाएगा। मुझे कंपैरिजन वाला समझ नहीं आया, क्या मतलब एक नोड को दूसरे नोड से कंपेयर करेंगे? एक नोड को दूसरे नोड से कंपेयर नहीं कर रहे। चलो मैं समय समझाता हूँ, ठीक है, मैं समझ गया, कंपैरिजन समझानी, ठीक है। सर Linked List में आपने क्लास से बता दिया इंक्रीमेंट, लेकिन टू डी एरे में वो भी समझा दूंगा बेटा। ताहा परेशान क्यों जाते हो तुम? सर आप सारे कॉन्सेप्ट करवा कर कोड करवाते बंदा कंफ्यूज हो जाता है, सर, सर कोड करवा के नहीं नहीं अभी रुक जाओ, वैसे यही सब करेंगे, मैं समझ गया तुम्हारी चीज़ क्या है, हम यही सेम चीज़ फिर करेंगे। सर तो चेन में जो नहीं होंगे वो कहाँ होंगे? वो एक अलग Linked List बनती है, उसको कहते हैं एम्प्टी Linked List. एक एरे के अंदर दो Linked List होती है, एक होती है प्रॉपर Linked List जो आपकी जिसमें डेटाज मौजूद है, डेटाज, फिर एक होती है जिसमें एम्प्टी Linked List होती है, खाली वो बनी हुई होती है। ऑल क्लियर, चलो बेहतरीन। सब बोरियत हो रही है मोहम्मद साहब का, अल्लाह बचाए। ऐसे साहब random file accessing is used to find, बिल्कुल ऐसे ही है सर। तो फिर नो कोडिंग करेंगे बेटा, भी रुक जाओ। तैमूर नहीं सुनता म्यूजिक भाई, तुम टेंशन ना लो। सर मॉक का मॉक के टेंशन हो रही है, पेपर की क्या करो? अभी फोकस करो, सही है। चलो अच्छा, अब सोबिया तुम्हें समझा रहा हूँ, एक मिनट प्लीज, कोई चैट पे नहीं चाहिए मुझे, सही है, मुझे कोई चैट पे नहीं चाहिए। अब यहाँ पे ना मैं वैल्यूज लिख रहा हूँ, मैं यहाँ पे अब वैल्यूज लिख रहा हूँ। म्यूजिक से ना तैमूर साहब को मसले हो रहे हैं। ए म्यूजिक को हटा के सी कर देते हैं। सर आज टाइम पे मल्टीपल Linked List एग्जिस्ट कर सकते हैं, एक टाइम पे मल्टीपल Linked List, एक एरे के अंदर दो Linked List एग्जिस्ट करती हैं। सर इंसर्शन तब करेगा जब नेक्स्ट पॉइंटर में एम्प्टी स्ट्रिंग हो। बेटा बत-, बात करते हैं अभी सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। अगर तुम लोग को ये पॉइंटर्स का गेम आ गया ना, बस फिर तो कोई टेंशन नहीं तुम लोगों को, तुम लोग अपना कोड्स खुद भी लिख पाओगे इंशाअल्लाह। ए बी बी आएगा और यहाँ पे डी आएगा, ठीक है। चलो अब मैं तुम्हें एक मिनट प्लीज़, मुझे यहाँ पे कोई भी नहीं चाहिए चैट पे। एक मिनट सोबिया जल्दी से चैट पर आ जाओ, जल्दी जल्दी, एक मिनट रुक जाओ, अभी रुक जाओ, कोई और चैट पे नहीं चाहिए। अच्छा सोबिया, मेरा सवाल ये है, सर्चिंग का मतलब ये होता है कि मैं, मैं ढूंढ रहा हूँ, मुझे बी की लोकेशन ढूंढनी है, सही है। मैं सर्चिंग ये कर रहा हूँ कि मुझे बी की लोकेशन मालूम करनी है, तो अब मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ कि मुझे क्या बी की लोकेशन पता है मुझे, ये बताओ, क्या मुझे बी की लोकेशन पता है? Am I aware of B location of B? देख के मत बताओ, कंप्यूटर की बात हो रही है। क्या मेरे कंप्यूटर को पता है? नहीं पता, सही है, कंप्यूटर को नहीं पता। कंप्यूटर को क्या चीज़ पता है? कंप्यूटर को क्या चीज़ पता है? स्टार्ट पॉइंटर की लोकेशन, सही है। कंप्यूटर को क्या चीज़ पता है? स्टार्ट पॉइंटर की लोकेशन। तो अब आपने एक तरीके से बी को ढूंढना है, बी की लोकेशन को ढूंढना है, तो कहाँ से स्टार्ट करेंगे हम? स्टार्ट पॉइंटर से स्टार्ट करेंगे। हम यूं इस पूरे इसमें एक एक करके सारे आइटम्स पे जाएंगे। तो मैंने कहा स्ट-, अ, स्टार्ट पॉइंटर से स्टार्ट करते हैं, और मैंने सबसे पहली चीज़ कही start pointer, point is equal to start pointer. तो पॉइंट की वैल्यू क्या होगी स्टार्टिंग के अंदर, सबसे स्टार्टिंग के अंदर 88 हो गई, परफेक्ट, यहाँ पे 88 आ गया। उसके बाद मैंने कहा कंपेयर करो पॉइंट डेटा, मतलब इसको हम कंपेयर कर रहे हैं if link list 88 dot data, 88 पे जो डेटा है क्या वो बी के बराबर है, ये बताओ। 88 पे जो डेटा है पॉइंट डॉट डेटा, वैसे एक मिनट रुक जाओ बेटा, अभी नहीं है, ए जो है वो एटी, ए जो है वो बी के बराबर नहीं है, तो मैं कहूँगा अब इंक्रीमेंट कर दो। इंक्रीमेंट मतलब नेक्स्ट नोड पे चले जाओ, सही। इंक्रीमेंट का क्या मतलब है, नेक्स्ट नोड पे चले जाओ। अब मैं नेक्स्ट नोड पर आ गया, किस तरीके से आऊँगा, इस तरीके से मैं बोलूँगा पॉइंट के अंदर स्टोर करो linked list point which was 88, 88 की पॉइंटर की वैल्यू क्या है जल्दी से बताओ, 88 की पॉइंटर की वैल्यू 100, परफेक्ट। तो अब पॉइंट की वैल्यू 100 हो चुकी है। अब मैं कह रहा हूँ वही सेम चीज़, फिर से कंडीशन चेक करो, if linked list, linked list point dot data is equal to is equal to B, क्या अब ये बी के बराबर कंडीशन ट्रू गई, क्या ये कंडीशन ट्रू गई? अब कंडीशन ट्रू गई। जब भी कंडीशन ट्रू गई तो मतलब return point, return point, return कर दो पॉइंट को या प्रिंट कर दो, जो करना कर लो। तो पॉइंट की वैल्यू वो है जो कि जहाँ पे बी एग्जिस्ट करता है, इसको कहते हैं सर्चिंग, ये कंपैरिजन है। समझ आइए आप सोबिया, ये क्लियर हो गया, perfect. When we access A what will be the value of pointer, pointer की वैल्यू, पॉइंट की वैल्यू 88 होगी जो कि स्टार्ट पॉइंटर पर डिपेंड कर रही है। सर ये जो वैल्यूज हैं पॉइंटर की लाइक 234, ये हमें कैसे पता चलेगा ये किसकी वैल्यू है? ट्राई टू रिकॉल what. बेटा हसन, हसन अहमद, ये जो ये वैल्यूज है ना, ये हम अभी फिलहाल के लिए देख पा रहे हैं, ये वैसे आपके मेमोरी लोकेशंस हैं एक तरीके से, ये इंडेक्स पोजीशंस है, एरे की इंडेक्स पोजीशंस, सही है। जिनका हो गया वो जाए, क्यों किस खुशी में जाओ बेटा, अभी तो इंसर्शन है, फिर डिलीशन है, ऑर्डर्ड इंसर्शन है, अभी चुपचाप बैठो, 50 मिनट है मेरे पास, अब सुकून से पढ़ो। पता नहीं क्या जल्दी है तुम लोगों को भागने की। अच्छा अब सुनो भाई, अब हम पढ़ने जा रहे हैं the concept of insertion. मुझे सबका फोकस चाहिए अब यहाँ पे। चलो बेहतरीन हो गया, इंसर्शन सबको समझ आ गया, एरेज का कॉन्सेप्ट हो गया, इंक्रीमेंट तुम लोगों को आ गया। इंक्रीमेंट के बाद अब इंसर्शन सिखा रहा हूँ और उसके बाद मैं सिखा रहा हूँ तुम लोगों को डिलीशन किस तरीके से करते हैं। बेसिक्स है, ज़्यादा नहीं टाइम लगेगा इतना। यहाँ पे मैं वैल्यूज डाल रहा हूँ, अभी मैं ऑर्डर्ड इंसर्शन सिखा रहा हूँ। पहली चीज़ हम सीख रहे हैं ऑर्डर्ड Linked List के अंदर। ऑर्डर्ड क्या मतलब क्या होता है मैं बताता हूँ। अच्छा मैं ज़रा इनकी लोकेशंस चेंज कर दूँ तो अच्छा हो जाएगा यार। इसको 100 कर देते हैं, this is 100। इस चीज़ को हटाते हैं यहाँ से, इस चीज़ को यहाँ लाते हैं। अब प्रॉपर एक्सप्लेनेशन है इंसर्शन की, अब सब गौर से सुनेंगे सारी चीज़ों को। ये हंड्रेड हो गया और ये टू फिफ्टी सिक्स कर देते हैं इसको, दिस इज़ टू फिफ्टी सिक्स, ये थ्री फोर्टी टू कर देते हैं। सही है। तो ये एक इस तरीके का कुछ बन गया मेरा, ये Linked List बन गई है, ठीक है। ये Linked List कुछ इस तरीके की बन गई है। मैं ज़रा वैल्यू स्टोर कर दूँ तो हंड्रेड जो है वो टू फिफ्टी सिक्स की तरफ पॉइंट करे, टू फिफ्टी सिक्स जो है वो थ्री फोर्टी टू की तरफ पॉइंट करे। अब इनकी वैल्यूज देखना सब। मेरे पास स्टार्टिंग में वैल्यू थी फिफ्टीन, सही है, स्टार्टिंग में वैल्यू थी फिफ्टीन। फिफ्टीन वाला जो वैल्यू थी वो पॉइंट करी थी हंड्रेड की तरफ, तो ऑर्डर्ड है, ऑर्डर्ड मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर है, तो इसका मतलब यहाँ पे वैल्यू थी ट्वेंटी, फिर ये पॉइंट कर रहा था नेक्स्ट की तरफ, यहाँ पे वैल्यू थी ट्वेंटी फाइव, ये उसकी नेक्स्ट की तरफ पॉइंट कर रहा था which was three forty two, ये थी थर्टी, सही है। अब मुझे ज़रा सब चैट पे बताएं, is it ordered linked list? क्या ये किसी ऑर्डर्ड में मौजूद है हमारे पास? ऑर्डर्ड Linked List है, राइट? ये ऑर्डर्ड Linked List है। ऑर्डर्ड Linked List का मतलब पंद्रह, फिफ्टीन, फिर ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी फाइव, फिर थर्टी, इस ऑर्डर में चल रहा है। अब ये बताओ फिफ्टीन किसकी तरफ पॉइंट कर रहा है? फिफ्टीन जो है किसकी तरफ पॉइंट कर रहा है? फिफ्टीन के बाद वाला कौन सा एलिमेंट है? फिफ्टीन के बाद वाला कौन सा एलिमेंट है? It's twenty. तो ये कुछ एरो इस तरीके का बन गया है, सही है। अब बताओ ट्वेंटी किसकी तरफ पॉइंट कर रहा है? ट्वेंटी फाइव की तरफ कर रहा है। फिर ट्वेंटी फाइव किसकी तरफ कर रहा है? थर्टी की तरफ कर रहा है। थर्टी किसकी तरफ कर रहा है? नेगेटिव वन मतलब नल, नल मतलब खत्म, लिस्ट खत्म, चार एलिमेंट्स हैं बस हमारे पास। और स्टार्ट पॉइंटर किसकी तरफ कर रहा है? फिफ्टीन की तरफ, सही है। कुछ इस तरीके का हमारी वो बनेंगी सारी चीजें। So is the, so is the difference, नहीं इतना नहीं है मोहिब, इतना नहीं है, लेकिन सर हमें डेटा देख के एरो नहीं लगाने चाहिए, पॉइंटर देख के लगाने चाहिए ना। हाँ ऑफ कोर्स पॉइंटर देख के ही लगा रहे हैं बेटा, हम पॉइंटर्स को देख के ही लगा रहे हैं। हंड्रेड कहाँ पर है, फिर टू फिफ्टी सिक्स कहाँ पर है, फिर थ्री फोर्टी टू कहाँ पर है, ऐसे ही कर रहे हैं। चलो अब जरा सुकून से सुनो सारी चीज़ों को। अब सुनो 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 सुनो, जैसे ही नेगेटिव आएगा लिस्ट एंड हो जाएगी, बिल्कुल ऐसे ही डेटा देख के ऑर्डर अनऑर्डर्ड पता चलता है, बिल्कुल ऐसे ही था। So it's ordered because the values are in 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 बिल्कुल ऐसे ही इंक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर है, सही है, असेंडिंग ऑर्डर कह लो। अच्छा अब सुनो भाई, सबसे मुश्किल क्या है आपके पास? That is, अगर मैं इंसर्शन करूंगा ना, ऑर्डर्ड Linked List आसान है, ऑर्डर्ड Linked List में कोई एज सच आप लोगों को कोई प्रॉब्लम, ऑर्डर्ड Linked List थोड़ी मुश्किल है I mean, और जो अनऑर्डर्ड Linked List है वो बहुत आसान है। अनऑर्डर्ड में ये होता है बस, बल्कि पहले अनऑर्डर्ड कर लें, हाउस that, मेरे ख्याल से तुम लोग अनऑर्डर्ड पहले कर लो तो ज़्यादा बेहतर है। अच्छा इसमें ना थोड़ी सी लोकेशन ढूंढनी पड़ती है पहले, फिर उसमें इंसर्ट करते हैं आप। पहले हम अनऑर्डर्ड कर लेते हैं, मैं इसको ट्वेंटी कर देता हूँ, फिर ये फिफ्टीन हो गया, ये थर्टी कर देते हैं, ये ट्वेंटी फाइव हो गया। अब बताओ क्या ये ऑर्डर्ड है या अनऑर्डर्ड है? क्या ये ऑर्डर्ड या अनऑर्डर्ड, जल्दी से बता दो।
Now it is unordered link list, सही है। अब ये है अनऑर्डर्ड Linked List. हमारे पास दो किस्म की Linked List होती है। अच्छा, जो जो मैं पढ़ा रहा हूँ ना, ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं, इसके परेशान मत होना। Incrementation in pointer, ordered linked list, unordered linked list, फिर उसके बाद इंसर्शन, हर एक एक चीज़ लिखी हुई है, अभी परेशान मत हो चीज़ों से। तो अभी हम सब चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता देखेंगे। अभी फिलहाल मेरे साथ फोकस कर लो कि अब हम पढ़ रहे हैं अनऑर्डर्ड Linked List के अंदर इंसर्शन। बहुत ही बच्चों वाली चीज़ होती है, that is हम एक नोड बनाते हैं, हमारे जो खाली एरे होता है ना, एरे के कोई भी एक एलिमेंट ले लेते हैं। जैसे ये बताओ कि इसके अंदर मेरा खाली एलिमेंट कौन सा है, पहला खाली, अ, खाली जगह कौन सी है, जल्दी बताओ। मेरे पास कोई खाली नोड है यहाँ पे? खाली नोड है ना, परफेक्ट। तो जब मेरे पास खाली नोड है तो मैं क्या करूंगा, मैं इस तरीके से पहले नोड बनाऊंगा। यहाँ पे देखना, मैं पहले नोड बनाऊंगा, मैं इसको बोलूंगा एडेड नोड, सही है, एडेड नोड, इसको एक नाम दे देते हैं एडेड नोड। इसके अंदर मैं नोड बना रहा हूँ। नोड किस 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 चीज़ का बना रहा हूँ, ये मैं पूरा डायरेक्टली इसको स्टोर करता हूँ ना एरे के अंदर। मैंने कहा Linked List, Linked List के किस किस पोजीशन को खाली है मेरा, चलो हाँ न्यू नोड करके बना देते हैं, सही था, सही सही, न्यू नोड करके बना देते हैं। This is my new node, new node linked list, new node node, my bad. बेटा मैं एक नया नोड बना रहा हूँ ना, मुझे इंसर्ट करना है ना ज़ैनब, इंसर्शन सीख रहे हैं ना, तो पहले एक नोड बनेगा तो ही इंसर्ट होगा ना। अब मैं एक नोड बना रहा हूँ विच इज 45। अब मैं 45 को इंसर्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, और अभी फिलहाल के लिए ये नेगेटिव वन की तरफ पॉइंट करता है, इनिशियलाइजेशन। ये खाली नोड बना दिया, ये सुन लो, एक नोड बन गया मेरा प्रॉपर। अब इस नोड को मुझे इसके बस पॉइंटर्स फिक्स करने हैं, सही है? इस नोड के मुझे किसी तरीके से पॉइंटर फिक्स करने हैं। मैं जरा यहाँ पे वैल्यूज डाल दूँ, ट्वेंटी, इसको हम कर देते हैं फिफ्टीन, इसको कर देते हैं थर्टी। चल अब बताओ इसमें लास्ट मेरी इस, इस एरे को देखो, इस एरे को देख के बताओ लास्ट मेरा नोड कौन सा है, लास्ट नोड कौन सा है, सुकून से देख के बताओ मेरा लास्ट नोड कौन सा है, इस एरे को देख के बताओ, सबका जवाब आ जाना चाहिए। मेरा लास्ट नोड कौन सा है, मेरा लास्ट नोड जो है वो थर्टी वाला है, क्यों? क्योंकि नेगेटिव वन है वहां पे, राइट। तो ये लास्ट नोड है, तो मैं इसको कहाँ स्टोर करूंगा, मैं इसको उठाऊंगा यहाँ से, इसको मैंने उठाया, मैंने इसको रिप्लेस कर दिया। कैसे रिप्लेस करेंगे वो छोड़ देना, वो बाद में। मैंने एक खाली जगह पे डाल दिया। क्या ये अभी मेरी Linked List का हिस्सा है, ये बताओ? क्या मेरे अभी एरोज बनाए, मैं कुछ लिंक बनाया हुआ मैंने इनका, कोई लिंक है इसका कोई? अभी तो कुछ भी नहीं है ना लिंक इसका, राइट। तो अभी फिलहाल ये मेरे Linked List का हिस्सा नहीं है। तो मुझे क्या करना है, मुझे क्या करना है, मुझे आखिरी नोड की लोकेशन ढूंढनी है। मुझे क्या करना है, मुझे आखिरी नोड की क्या ढूंढनी है, लोकेशन ढूंढनी है, राइट। मुझे आखिरी नोड की लोकेशन ढूंढनी है। क्यों ढूंढनी है भाई? इसलिए ढूंढनी है। अच्छा मुझे इसकी इंडेक्स वैल्यू बता दो क्या है जल्दी से, मैंने ये कहाँ पे इंसर्ट किया, मैंने ये कहाँ पे इंसर्ट किया है? ये मैंने वन पे इंसर्ट किया है, इंडेक्स पोजीशन वन पे। ये आपको नोन होगी, ये आपको पता होगी। इसको कहते हैं फ्री लिस्ट पॉइंटर। ये फ्री लिस्ट पॉइंटर है, ये फ्री लिस्ट का पॉइंटर है, ये आपको पता होगा, which is one, सही है, सबको मालूम है। तो हमें करना क्या है इसको समझो कि बस थर्टी के बाद जो है इसको ऐड करना है किसी तरीके से। तो बस मुझे इसकी पॉइंटर्स की वैल्यूज को चेंज करना है। वो किस तरीके से चेंज करूंगा? यहाँ नेगेटिव वन के अंदर क्या आ जाएगा आप ये बताओ, नेगेटिव वन के अंदर क्या आ जाएगा? अब थर्टी किसकी तरफ पॉइंट करने लग जाएगा? थर्टी किसकी तरफ पॉइंट करने लग जाएगा? थर्टी वन की तरफ पॉइंट करने लग जाएगा। इतना सिंपल काम है, that's it. ये मैं मैनुअली कर रहा हूँ, वो बात अलग है, भी सिखाऊंगा किस तरीके से कंप्यूटर किस तरीके से करता है। अब देखो क्या हो गया भाई, ट्वेंटी जो अनऑर्डर्ड है बेटा, ये अनऑर्डर्ड है, अनऑर्डर्ड है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, सही है। अब सुनो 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 सुनो, सबसे पहली चीज मुझे एक नया नोड, मुझे एक वैल्यू इंसर्ट करनी है which is forty five, सही है। मुझे Linked List के अंदर फोर्टी फाइव को इंसर्ट करना है, ऐड करना है in my unordered linked list. Unordered linked list में क्या होता है, बस आप चुपचाप जाओ आखिरी वाले नोड के साथ उसको जोड़ दो, इतना सिंपल काम करना है, आखिरी वाले नोड के साथ जोड़ दो। बस मुझे पहले ये बताओ, क्या मुझे आखिरी वाले नोड की वैल्यू पता है, क्या लोकेशन पता है मुझे आखिरी वाले नोड की? सोच समझ के जवाब देना, सोच समझ के जवाब देना। क्या मुझे आखिरी वाले नोड की लोकेशन मालूम है बेटा? एड्रेस, एड्रेस की बात कर रहा हूँ, थ्री फोर्टी टू, क्या मुझे ये पता है? जवाब है नहीं, मुझे नहीं पता। लेकिन क्या मैं इस लोकेशन को ढूंढ सकता हूँ? अभी हमने एक चीज़ सीखी थी, क्या मैं अब इसकी लोकेशन को ढूंढ सकता हूँ? तो इंसर्शन का काम सुनना, पहले आप एक नोड क्रिएट करते हो, सही है, आप एक नोड क्रिएट करते हो which is forty five negative one. इस तरीके से आपने एक खाली नोड क्रिएट कर दिया। अब मुझे बताओ क्या मैं इस लोकेशन को ढूंढ सकता हूँ कि लूप को चलाते जाओ जब तक नेगेटिव वन ना आ जाए, ऐसे ही while point is not equal to negative one, point equals to linked list point dot pointer, ये काम कर सकते हैं, राइट, ये काम कर सकते हैं ना हम लोग। While point not equal to negative one, जब तक पॉइंट नेगेटिव वन के बराबर नहीं हो जाता आप इसको चलाते जाओ चलाते जाओ, जैसे ही नेगेटिव वन के बराबर हो जाएगा मुझे ये थ्री फोर्टी टू मिल जाएगा। जैसे ही मुझे थ्री फोर्टी टू मिलेगा तो क्या करेंगे हम लोग, बस अब मुझे अपने वैल्यूज को चेंज करना है, पॉइंटर्स को चेंज करना है। अगर ये छोटी सी चीज़ समझ आ गई ना सबको कि पॉइंटर्स को किस तरीके से एक्सेस करते हैं, फिर तो चेंज करने में किसी को कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी। किस, किस तरीके से प्रॉब्लम नहीं होगी, इमेजिन कर लेते हैं इसके हम इंडेक्स वैल्यू दे देते हैं फोर्टी फाइव को ट्वेंटी वन, सही, फोर्टी फाइव को हम इंडेक्स, इंडेक्स वैल्यू लोकेशन बता दी ट्वेंटी वन। तो मुझे बताओ थ्री फोर्टी टू मैंने ढूंढ लिया है, किस तरीके से ढूंढा, मैंने कहा while current pointer is not equal to negative one, ये हम ढूंढते गए ढूंढते गए ढूंढते गए। अब ढूंढने के बाद मुझे जब थ्री फोर्टी टू मिल गया, मैंने कहा Linked List three forty two dot pointer पे स्टोर कर दो। क्या चीज़ स्टोर करेंगे ये बताओ, क्या चीज़ स्टोर करेंगे? सोच समझ के सब जवाब दें बेटा। फोर्टी फाइव नहीं, पॉइंटर पे स्टोर करना है। पॉइंटर पे क्या चीज़ स्टोर करूं? ट्वेंटी वन, परफेक्ट। ये मैं ट्वेंटी वन स्टोर कर दूंगा यहाँ पे। क्यों स्टोर कर दूंगा? ये लिंक लिस्ट बन जाएगी इस तरीके से कनेक्शन बिल्डअप करने के लिए।
ये कॉन्सेप्ट है, इतना सा कॉन्सेप्ट है इंसर्शन का। That's the concept of unordered insertion. फिर से देखो, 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 पूरी चीज फिर से देख लो। नेगेटिव वन है, अनऑर्डर्ड Linked List में मुझे 45 को ऐड करना है। दरमियान में किस तरीके से करते हैं सिखाऊंगा, अभी सिखाऊंगा, रुक जाओ। सही है, अनऑर्डर्ड Linked List के अंदर मुझे ऐड करना है, तो मुझे सबसे आखिरी वाले एलिमेंट पे जाना होगा, उसके पॉइंटर्स की वैल्यू को सेट करके इसकी तरफ पॉइंट करवाना है, ये काम है। लेकिन ये किस तरीके से होगा? How do we know it's 21? बेटा जब आप एरे के अंदर बनाओगे ना तो एक, एक पॉइंटर होता है आपके पास फ्री लिस्ट के नाम से, सही है। फ्री लिस्ट के अंदर हम लोग इस नोड को क्रिएट करते हैं, तो जब हम लास्ट एलिमेंट को स्टोर करेंगे ना तो उसको फ्री लिस्ट के जरिए से स्टोर करवाएंगे, ठीक है बेटा। नोड अपेंड वपेंड नहीं होता इसके अंदर, सही है। अच्छा अब सुनो, अब सुनो, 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 पूरी चीज फिर से सुन लो एक दफा प्लीज, यहाँ पे फोकस कर लो, एक मिनट रुक जाओ, सब कोई सवाल नहीं चाहिए मुझे अभी फिलहाल, एक मिनट, कोई सवाल नहीं चाहिए मुझे। फ्री लिस्ट के अंदर 21 मौजूद था जब हम नोड बना रहे थे, ये हमें स्टार्टिंग के अंदर पता होता है खाली नोड कहाँ पर है, फ्री लिस्ट 21 है, ठीक है। अब सुनो सब गौर से भाई, अब जब हम बात करेंगे कि मुझे इस 45 को इंसर्ट करना है, कहाँ पे इंसर्ट करना है, मुझे बस इसकी पॉइंटर की वैल्यू चेंज करनी है, किसकी, 342 डॉट पॉइंटर की वैल्यू चेंज करके 21 के अंदर 21 उधर स्टोर करना है। किस तरीके से करूंगा, पहले मुझे ये 342 चाहिए, मुझे पता होना चाहिए मेरा लास्ट जो एलिमेंट है ना अपने उसका, फॉर एग्जाम्पल अपने Linked List का लास्ट एलिमेंट जो है वो कहाँ पर है, वो मुझे ढूंढना है। तो वो मैं किस तरीके से ढूंढता हूँ, वही वाली logic, point equals to point, dot linked list pointer करके डॉट पॉइंटर करते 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 लूप में चलाता जाऊंगा। जैसे ही नेगेटिव वन आएगा उसके प्रीवियस वाले पॉइंटर को उठा के, प्रीवियस वाले पॉइंटर को, ये, ये करंट पॉइंटर है नेगेटिव वन वाला, उसके प्रीवियस वाला जो है वो 342। अब जैसे ही मेरे पास 342 आ जाएगा मैं बोलूंगा कि Linked List, अब देखना गौर से, मैं बोलूंगा Linked List प्रीवियस पॉइंटर, जो प्रीवियसली पॉइंटर था which was thirty three forty two, इसके पॉइंटर की वैल्यू चेंज कर दो और इसके पॉइंटर की वैल्यू के अंदर क्या चीज स्टोर कर दो, फ्री लिस्ट वाली value which is basically 21। तो यहाँ नेगेटिव वन की जगह क्या आ जाएगा, 21। ये एक लिंक बन गई यहाँ पे। तो this is the concept of insertion. अच्छा जरा अब मैं एक, एक झलक तुम लोगों को कोड दिखा रहा हूँ, तो देखो जरा तुम लोगों को थोड़ा बहुत समझ आ रहा है उसको। अच्छा पहले तो ये बताओ ये समझ आया अभी, अभी जो मैंने बताया चैट पर आओ, थोड़ा थोड़ा सा समझ आया, थोड़ा थोड़ा समझ आया, ठीक है। ये है what is free list. Free list जो है खाली जगह है आपकी जहां पे आपकी डेटा स्टोर कर सकते हो आप। प्रीवियस पॉइंटर कहाँ से, ये बेटा अभी सीखेंगे, कोड में सीखेंगे, सही। सर्च बिल्कुल आखिरी एलिमेंट को ढूंढ के इंसर्ट करना है, ये कॉन्सेप्ट है अभी फिलहाल का। आखिरी एलिमेंट को ढूंढना है और इंसर्ट करना है, that's the concept. आखिरी एलिमेंट को ढूंढना है, इंसर्ट करना है। फ्री लिस्ट अब एक Linked List है, बिल्कुल ऐसे ही है। फ्री लिस्ट एक अलग से Linked List है। सर Linked List में डाटा का डेटा टाइप मैटर करता है, डेटा का डेटा टाइप मैटर करती है, हाँ करती है बेटा, करती है। सर कोड ना हुआ दोनों हो गया, बेटा अब देखो कोड देखो इसका, सही है। अगर ये चीज़ थोड़ी बहुत समझ आई है तो अब ज़रा कोड को देखो, एक ज़्यादा नहीं, मुझे पूरी चीज़ फिर से एक्सप्लेन करनी है प्रॉपर डिटेल में। अभी सिर्फ एक दफ़ा कोड देख लो। तो ये कुछ कोड इस तरीके का दिख रहा है आपका, सही है। एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, ज़रा इस कोड को देखो, मैं थोड़ा बहुत समझने की कोशिश कर रहे हैं, बाद में चीज़ों को देखेंगे हम लोग, बाद में चीज़ों को देखेंगे, अभी सिर्फ बेसिक सी चीज़ें देख रहे हैं, बाकी चीज़ें बाद में देखेंगे। ये क्या हुआ है भाई, ये क्या चीज़ है भाई, आ, ये कंडीशन क्या कर रही है कि क्या मेरे लिस्ट में जगह है या नहीं है, ठीक है। अगर जगह है तो फिर मुझे क्या करना है, मैंने कहा एक एम्प्टी लिस्ट बनाई है, empty list is equals to link list, empty list dot next node. अच्छा ये अपडेट करने वाली बात हो गई, इसको छोड़ दो अभी फिलहाल, ये छोड़ दो, ये कॉन्सेप्ट छोड़ दो, मैं यहाँ से सीखो। अभी पूरा तो कोड ऑफकोर्स तुम लोगों को नहीं समझ आया ना, अभी तो समझाऊंगा सारी चीज़ें, ये हम नेक्स्ट क्लास में डिटेल में करेंगे। ये क्या चीज़ है, ये समझ आ रही है तुम लोगों को, ये वाली लाइन, यस और नो? बस मैं जो अंडरलाइन करूँ वो बताना समझ आ रही है ये नहीं आ रही, जल्दी से बताओ। ये वाली लाइन समझ आई, new node equals to node data minus one, data, हाँ ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, एक नोड क्रिएट किया by the way, right right, node create किया। बाकी कोड बाद में सीखेंगे, सब चीज़ें सीखेंगे सुकून से। अच्छा जब ये नोड सीख लिया तो तुमने ये चीज़ समझ आई कि हम कहीं पे भी उसको रैंडमली इंसर्ट कर देते हैं। 45 को मैंने कहीं एरे के अंदर डाल दिया, बाद में हम उसके पॉइंटर्स को सेट करेंगे, ठीक है, ये हमने डाल दिया। अब उसके बाद हमने क्या किया, अभी फिलहाल के लिए ना इसको समझ लो थोड़ा सा, अभी प्रीवियस पॉइंटर से कंफ्यूज मत होना, प्रीवियस पॉइंटर से कंफ्यूज मत होना, ये हम कल पढ़ेंगे इसको, नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो while current pointer is not equal to negative one, ये क्या चीज़ कर रही है, थोड़ा बहुत समझ आ रहा है, सर्चिंग हो रही है। Current pointer is equal to link list current pointer dot next node, मतलब ये नेक्स्ट नोड जो था बेसिकली पॉइंटर की बात हो रही है। तो ये बार बार चलता जाएगा, चलता जाएगा, चलता जाएगा, जब ये वाइल लूप खत्म होगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, एक जगह आ जाएगी, जो लास्ट एलिमेंट था, लास्ट एलिमेंट की जगह आ जाएगी, प्रीवियस पॉइंटर में आ जाएगी, बिल्कुल ऐसे ही है। तो उस प्रीवियस पॉइंटर को इस्तेमाल करके मैं फ्री लिस्ट की तरफ पॉइंट करवा दूंगा, बिल्कुल। तो फ्री लिस्ट क्या था, जहां पे मैंने नोड बनाया था अपना। तो अगर थोड़ा बहुत भी इसकी झलक समझ आ रही है ना तुम लोगों को, तो आज की क्लास पूरी वर्थ it हो जाएगी, सही है। Yes sir, search for the last node by searching for negative one, then point, बिल्कुल ऐसे ही है, सही है। तो that's the concept of addition in a link list. ये है अनऑर्डर्ड की बात हो गई आपके साथ। अच्छा देखो कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं यार, कोई मसले की बात नहीं है कि समझ आए या नहीं आए, कोई इशू नहीं, इतना, इतनी टेंशन नहीं है, सही है, कोई मसले की बात नहीं है। नहीं उमर बेटा नहीं, इस तरीके से मत करो लड़के, प्लीज थोड़ा सा बस टाइम दे दो मुझे, बस थोड़ा सा टाइम दे दो, जल्दी खत्म करो, सही है, थोड़ा सा टाइम दे दो। अच्छा अब जल्दी से देखते हैं, आ, अब हम बात करेंगे किस चीज़ की बात करेंगे अब हम लोग, अरे कोड की तो मैंने अभी समझाया ही नहीं ना, कोड हमने कहाँ किया है, तो कोड नहीं समझाया मैंने, बस सिर्फ छोटी छोटी चीज़ें समझ आई हैं मोहम्मद, छोटी छोटी चीज़ें, ज़्यादा नहीं। कि वो जो सर्चिंग कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, नोड बना रहे हैं, बाकी सारी चीज़ें ना ऐसे समझेंगे। अभी तो मैंने इतने सारे कॉन्सेप्ट समझाए नहीं, अभी तो बेसिक चीज़ चल रही है यार। अच्छा, अब जब हम बात करते हैं ऑर्डर्ड Linked List में क्या होगा, मैं रफली ऊपर से बता देता हूँ, बाकी हम उसको बाद में पढ़ेंगे। ऑर्डर्ड Linked List में क्या होता है, ऑर्डर्ड Linked List में क्या होगा, बीच में कहीं ऐड करना है, तो बीच में ऐड करने का मतलब क्या है, आपको अब उसके बीच की लोकेशन ढूंढनी है, फिर उनके पॉइंटर्स को एडजस्ट करना है, that's the concept, सही है। कहीं बीच की लोकेशन ढूंढ के उसको एडजस्ट करना होगा। और डिलीशन किस तरीके से करते हैं, डिलीशन किस तरीके से करना है, फॉर एग्जाम्पल मुझे थर्टी को रिमूव करना है, सही है। अब यहाँ पे देखो, अब मैं डिलीशन करके दिखा रहा हूँ। Sir we search until we find the last node then insert in between. बेटा इसमें कंडीशन होती है कि चेक करना होता है कि ऑर्डर चेक करना होता है इसका, वो हम बाद में सीख लेंगे, सुकून से देख लेंगे। आखिरी पॉइंटर को ढूंढने के उसमें से इसका पॉइंट इंसर्ट करना है, कह सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो मुझे थर्टी को रिमूव करना है, अब मैं डिलीशन सिखा रहा हूँ, सही है। डिलीशन सीख लो यहाँ से, जल्दी से सीख लो, डिलीशन खत्म करते हैं जल्दी से। अगर मुझे थर्टी को रिमूव करना है तो मुझे क्या करना है, बस बेसिकली मुझे ना ये लिंक खत्म करना है, ये लिंक खत्म करके और ये लिंक क्रिएट करना है, that's deletion बस। और इसको मैं कहूँगा free list is pointing toward this location, इसकी तरफ पॉइंट करने लग जाएगा, that's deletion. इसको कहते हैं डिलीशन। ये किस तरीके से होगा ये बाद में सीखेंगे डिटेल में, सही है। और किस तरीके से पॉइंटर्स को एक्सेस कर सकते हैं, मुझे ये बताओ, मैं इधर 342 कैसे ला सकता हूँ, मैं इधर 342 कहाँ से ला सकता हूँ, मुझे कैसे पता चलेगी इसकी लोकेशन, इधर से, इस, इस, इस एलिमेंट से पता चलेगी जिसको मुझे डिलीट करना है ना, जो मेरे जो आइटम को मुझे डिलीट करना है 256 वाली लोकेशन को मैं बोलूँगा 256 डॉट पॉइंटर वाली वैल्यू को यहाँ पे स्टोर कर दो, तो यहाँ पे आ जाएगी 342 वाली वैल्यू। जैसे ये 342 वाली वैल्यू आएगी, हम बोलेंगे 342 को हटा के यहाँ नेगेटिव वन डाल दो, that's it. ये काम बन गया आपका, Linked List बन गई। बस देखो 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 देखो, फिर से देखो, फिर से देखो, डिलीशन एक दफा फिर से देखो, यहाँ 256 है राइट। अच्छा मुझे ये बताओ ज़ैनब, ये देख के बताओ कि मुझे ये लिंक बनानी है, ये लिंक बनानी है, बबल सॉर्ट नहीं है बेटा, ये बबल सॉर्ट कहाँ से आ गया है? मुझे ये लिंक बनानी है किस तरीके से, मुझे अगर 30 को डिलीट करना है तो मुझे ये लिंक बनानी है, बस यार खत्म हो गया ऑलमोस्ट, that's it. ये लिंक मैं किस तरीके से बना सकता हूँ, मुझे 256 की जगह 342 स्टोर करना है, तो 342 मुझे कहाँ से मिलेगी, जो आइटम डिलीट कर रहा हूँ ना उसका पॉइंटर की वैल्यू, जो भी आइटम आप डिलीट कर रहे हैं उसके पॉइंटर की वैल्यू आप इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पे स्टोर कर देंगे 342। तो ये 342 से इस तरीके की लिंक बन जाएगी। फिर हम इसका क्या करेंगे उसको छोड़ दो, वो बाद में सीखेंगे इंशाल्लाह।
सही है। अच्छा अब थोड़ी बहुत मुझे बेसिक सवाल करने हैं तुम लोगों से, मुझे थोड़ी थोड़ी मुझे जो चीज़ समझ, जो मेरा मेन फोकस था ना उसको सुन लो। एक मिनट रुक जाओ। हाँ थर्टी जो है वो एम्प्टी लिस्ट कंसिडर हो जाएगा, उसको हम किस तरीके से करेंगे वो हम बाद में सीखेंगे। अब एक चीज़ सुन लो मेरी, पहले एक चीज़ सुन लो सब। बेसिक ऑफ Linked List समझ आई? बेसिक, बिल्कुल बेसिक, ज़्यादा नहीं, मुझे इतनी ज़्यादा इन डेप्थ, मुझे ये सब चीज़ें फिर रिपीट करनी है। ये देखो मैं तुम लोगों को दिखा देता हूँ। अभी जब हम ये सीखेंगे इंक्रीमेंट इन पॉइंटर, ये सीख लेंगे, फिर उसके बाद इंक्रीमेंट करने के बाद जो है ये देखो ये आ गई एडिशन। एडिशन के बारे में बात कर लेंगे यहाँ पे। अनऑर्डर्ड Linked List के पूरी एडिशन का ये पूरी चीज़ बार फिर से रिपीट होनी है, पूरी एडिशन कंप्लीट। अब सिर्फ एडिशन की बात होगी, अब इसमें सर्चिंग वर्चिंग कुछ भी नहीं आएगी, सिर्फ एडिशन की बात होगी। करने के बाद फिर उसका कोड करेंगे, फिर उसके बाद डिलीशन की बात होगी, पूरी चीज़ वही जो मैंने अभी तुम लोगों को सिखाया वो सब चीज़ें प्रॉपर तरीके से डिलीशन सीखेंगे, फिर उसका कोड लिखेंगे। ये डिलीशन का कोड है पूरा। उसके बाद जो है डिलीशन करने के बाद सर्चिंग की बात करेंगे, सर्चिंग का फिर कोड लिख देंगे। सर्चिंग तो बहुत आसान है, तुम लोग अब समझ भी आ गई है। While current pointer is not equal to negative one, और बार बार उसको चलाते जाओ, मतलब इसको स्टार्ट पॉइंटर से स्टार्ट करके सर्च करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, बहुत बच्चों वाला काम है इसका तो। फिर उसके बाद ऑर्डर्ड Linked List सीखेंगे, यहाँ पे ऑर्डर्ड Linked List सीख के जो भी हमने ऊपर सीखा है उसका फिर कोड देख लेंगे। तो ये सारी चीज़ें फिर से रिपीट होनी है, उसकी टेंशन मत लो। मुझे अभी तुम लोगों को सिखाना क्या था, बहुत ही बेसिक सारी चीज़ें। तो अगर तुम लोगों को बेसिक्स क्लियर हो गई है ना तो मुझे इतना काफ़ी है मेरे लिए, बस ये समझ आ गया कि पढ़ना क्या है अभी हम लोगों ने। सही है। Is there any queries? सबकी क्वेरीज बता दो सर। पी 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 फोर और पी थ्री सूडो कोड के नोट्स प्रोवाइड करेंगे, ये सब मिल जाएंगे ना बेटा आपको नोट्स। ये डिलीशन का कोड कितने मार्क्स का होगा? मार्क्स का होगा, अच्छे खासे मार्क्स का होगा ये, तकरीबन नौ मार्क का, छः मार्क का। सर बाइनरी के कम कोड्स हैं ना, ओनली थ्री, हाँ बाइनरी के कम कोड्स हैं हमारे पास कंपैरेटिवली। सर अगली क्लास में कोडिंग करेंगे, बिल्कुल ऐसी ही अगली क्लास में हम एडिशन की कोडिंग करेंगे। सर लेक्चर देख के आना कैश सुना तो इजीली समझ आ जाता है, बहुत अच्छा है। चलो बस बेस्ट हो गया, सही है। Let me pause the recording for you guys, फिर मैं आप लोगों की क्वेरीज क्लियर करता हूँ।